हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग BIOLOGICAL CLASSIFICATION का लेक्चर नंबर टू है। तो लेक्चर नंबर वन में हमने क्या पढ़ा था? लेक्चर नंबर वन में हमने monera की डिटेल पढ़ी थी और monera में हमने उसका हैबिटाट, उसका स्ट्रक्चर, उसका न्यूट्रिशन और हमने और भी जो डिटेल्स पढ़ी थी वो monera की रिप्रोडक्शन की थी। ये लेक्चर जो है बेटा, ये सेकंड लेक्चर है BIOLOGICAL CLASSIFICATION का। हमने प्लान ये किया है कि इस लेक्चर में हम monera कंप्लीट करके protista भी कंप्लीट कर लेंगे और एकदम बेसिक से पढ़ने वाले हैं। मतलब ये लेक्चर ऐसा रहेगा कि अगर कोई बच्चा जिसको नीट के लिए जाना है और एनसीईआरटी आनी चाहिए, उस बच्चे को बहुत हेल्प करेगा, चाहे वो क्लास इलेवंथ का हो चाहे ड्रॉपर का हो। क्योंकि हमने SANKALP BHARAT में बेटा ये बोला भी था कि यार ऐसा नहीं होगा कि हम लोग यूट्यूब से गायब हो जाएंगे। पेड बैचेज में जहां पर बच्चे मतलब सब्सक्रिप्शन लेके पढ़ते हैं, उसके बाद हम यूट्यूब पे नहीं पढ़ाएंगे। अगर आपको हमारी बातें याद हैं तो बिल्कुल याद रही, याद होगा कि हमने कहा था हम पढ़ाते रहेंगे, तो अपना वादा पूरा कर रहे हैं। और, और हम चाहते भी हैं कि ऐसा नहीं है, बहुत सारा बच्चा ऐसा होता है जो क्या होता है कहीं और पे पढ़ता है, उसको लगता है ये चैप्टर देख लें यहाँ से, तो उस तरह के सारे बच्चों को हम सपोर्ट करेंगे और आपको बेटा एक अच्छा कंटेंट यहाँ पर देने की कोशिश करेंगे। आपको आज क्या पढ़ना है पहले मैं वो बता देता हूं। तो आज जो है बेटा हम लोग जो टॉपिक लेंगे, CLASSIFICATION OF MONERA पढ़ेंगे, protista पढ़ेंगे और बेसिक्स ऑफ फंजाई अगर हम कर पाते हैं। पर पॉइंट ये है कि कम से कम हम CLASSIFICATION OF MONERA और protista को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं बेटा, हम स्टार्ट कर रहे हैं टाइप ऑफ बैक्टीरिया, ठीक है। टाइप ऑफ बैक्टीरिया का मतलब क्या है? CLASSIFICATION OF MONERA पढ़ रहे हैं, ठीक है। लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था मैं एक हल्का सा रिवाइज कर देता हूं। सबसे पहले मैंने आपको जो देखो, और फिर क्या होता है जब मैं वर्बल रिवीजन करता हूं ना तो बच्चों को फायदा होता है उससे। लास्ट क्लास में मैंने ये पढ़ाया था आपको कि जो monera होता है ना, वो monera हमारे पास छोटे साइज का होता है, फास्ट मल्टीप्लाई करता है, उसका हैबिटाट जो है एयर है, सॉइल है, सब कुछ मतलब सब जगह मिलता है, पर कुछ अनयूजुअल हैबिटाट है जैसे डीप सी, डेजर्ट में मिल जाएगा और कुछ एनिमल्स की गट में मिल जाएगा और स्नो पर मिल जाएगा, इस जगह भी मिल जाता है। फिर हमने स्ट्रक्चर पढ़ाया था, स्ट्रक्चर हमने उसका सेल वाले चैप्टर में आपको पढ़ा दिया था। और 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 उसके बाद हमने क्या पढ़ाया था? न्यूट्रिशन। हमने कहा था monera का सिंपल स्ट्रक्चर होता है, कॉम्प्लेक्स इन मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी होता है। इसका मतलब क्या है कि monera में काफी सारे टाइप का न्यूट्रिशन मिलता है, ऑटोट्रॉफिक, हेट्रोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक में भी हमने कीमोसिंथेटिक और फोटो ऑटोट्रॉफिक बताया था, और हमने हेट्रोट्रॉफिक में आपको क्या बताया था? पैरासिटिक, सिम्बायोटिक, सैप्रोफिटिक, इस टाइप का न्यूट्रिशन बताया था। क्या आपको याद आ रही हैं सारी बातें? बिल्कुल आ रही होंगी। तो उसके बाद हमने रिप्रोडक्शन की बात की थी। हमने कहा था कि monera जो है रिप्रोड्यूस करता है बाइनरी फिजन से, जो मेन रिप्रोडक्शन है। अनफेवरेबल कंडीशन में वो स्पोर फॉर्म करता है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बोला था some primitive method of DNA transfer occur.
मतलब क्या है कि किसी बैक्टीरिया में अगर किसी दूसरे बैक्टीरिया का डीएनए चला जाता है तो उसे हम क्या मान लेते हैं, उसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंसीडर कर लेते हैं। क्या इतनी बात समझ में आ गई? बताइए, क्या इतनी बात आपको क्लियर हो गई? उसे हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंसीडर कर लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, आज का जो टॉपिक है स्टार्ट कर रहे हैं, हमने हेडिंग डाली है टाइप ऑफ बैक्टीरिया। मतलब क्या है, हम, हमने एक लाइन बोली थी स्टार्टिंग में कि bacteria is a sole member of Monera, मतलब monera के अंदर सिर्फ बैक्टीरिया आते हैं। बैक्टीरिया दो तरह के होते हैं, एक होता है आर्की बैक्टीरिया और एक होता है यू बैक्टीरिया। आर्की बैक्टीरिया किसे कहते हैं बेटा? आर्की बैक्टीरिया किसे कहते हैं? ये प्रिमिटिव बैक्टीरिया होता है ना। What is meaning of primitive? ये हमारे पास प्रिमिटिव बैक्टीरिया है। और यू बैक्टीरिया क्या होता है बेटा? यू बैक्टीरिया ध्यान से सुनेंगे, यू बैक्टीरिया सुने ध्यान से, यू बैक्टीरिया क्या होता है, जिसे हम ट्रू बैक्टीरिया कहते हैं, ट्रू बैक्टीरिया। अब जरा समझने की कोशिश करो, हमने कहा है कि bacteria is a sole member of Monera, अकेला मेंबर है। इसकी दो टाइप होती है, आर्की बैक्टीरिया और यू बैक्टीरिया। अब मैं आपको जरा थोड़ा सा एवोल्यूशन में पीछे लेकर जाता हूं। जब बेटा लाइफ इवॉल्व हुई थी ना, जब जीवन आया था अर्थ पे, तो उस वक्त कंडीशन बहुत ज्यादा डिफिकल्ट थी। मतलब अगर मैं आपसे कहूं कि आर्की बैक्टीरिया मिलते कहां, एक एवोल्यूशन की बात करते हैं, तो मैं ये कह रहा हूं बेटा कि जब अर्थ पे, जब अर्थ पे मान लो ये अर्थ है, जब अर्थ पर लाइफ आई थी ना, तो उस समय जब लाइफ आई थी उस समय जो कंडीशन थी, कंडीशन कुछ ऐसी थी कि टेम्परेचर काफी ज्यादा था, टेम्परेचर हाई था। ऐसी कंडीशन को हम हार्श कंडीशन कहते हैं। इस समय जो बैक्टीरिया आए उन्हें हम आर्की बैक्टीरिया कहते हैं, उस समय आए। अब उनके अंदर कुछ ऐसी एडेप्टेशन होती थी जिनकी वजह से वो इन कंडीशंस पे जिंदा रहते थे। अगर मैं आपसे पूछूं, ध्यान से सुनना, अब मैं अगर आपसे पूछूं आर्की बैक्टीरिया किन कंडीशंस में मिलते हैं, आप बोलोगे हार्श, मुश्किल कंडीशन में। अब क्या हुआ है, जब अर्थ पे नॉर्मल कंडीशन हो गई है तो क्या आर्की बैक्टीरिया अभी भी मिलेंगे? बिल्कुल मिलेंगे, लेकिन उसी जगह मिलेंगे जहां ये हार्श कंडीशन आज भी मिलती है। मतलब ऐसी जगह जहां तापमान हाई हो वहां मिलेंगे। क्लियर है? मैं, मेरी बात समझ में आ रही है? क्योंकि मैं आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं, एक सवाल पूछता हूं, आर्की बैक्टीरिया मुश्किल कंडीशन में मिलते हैं, तो जहां अभी मैं हूं, जहां आप अभी हैं, क्या वहां मिलेंगे आर्की बैक्टीरिया? नहीं, क्योंकि उनके लिए वो अच्छी नहीं है कंडीशन, वो तो हमारे लिए अच्छी है। आर्की बैक्टीरिया की अपनी अच्छी कंडीशन क्या है? मुश्किल वाली, इसलिए वो उस जगह मिलेंगे जहां आज भी वो डिफिकल्ट कंडीशंस मिलती हैं। यू बैक्टीरिया जो नॉर्मल टाइप की कंडीशन है, जैसे आपके आसपास मेरे आसपास मिलते हैं, इन मुश्किल कंडीशन पे रहने के लिए आर्की बैक्टीरिया में कुछ ना कुछ ऐसा स्पेशल होता है, उसकी सेल वॉल में कुछ होता है, इस तरीके की चीजें हैं। क्लियर है कि नहीं? तो अगर मैं एवोल्यूशन वाइज बोलूं एवोल्यूशन वाइज बात करूं तो आर्की बैक्टीरिया उस टाइम इवॉल्व हुए, मैं लिख सकता हूं इस बात को कि मान लो जब जब करंट कंडीशन है तो करंट कंडीशन में मेरे पास आर्की बैक्टीरिया वहीं मिलते हैं। आर्की बैक्टीरिया अभी भी जिंदा है, मिलते हैं। Archaebacteria found in found in normal condition, है ना, कहां मिलेंगे? नॉर्मल कंडीशंस में मिलेंगे। क्या इतनी बात समझ में आ रही है, बताइए। तो आर्की बैक्टीरिया इन दिनों हमारे पास नॉर्मल कंडीशंस में मिलेंगे। पहले कहां मिलते थे? मतलब नॉर्मल नॉर्मल सॉरी इन दिनों अभी कहां मिलेंगे? फाउंड इन हार्श कंडीशन में ही मिलेंगे, क्योंकि अर्थ पे बहुत सारी जगह नॉर्मल है, हार्श पे ही मिलेंगे जहां हार्श अभी भी है। सर इतना तो समझ में आ गया, ठीक है, आगे की बात करते हैं। तो अगर मैं आपसे कहूं कि आर्की बैक्टीरिया कहां मिलते हैं तो आप लिखोगे हार्श कंडीशन। हार्श मतलब ये आप अपने रिस्पेक्ट में कह रहे हो, मतलब आपके रिस्पेक्ट में, आपके अनुसार जो हार्श है। जैसे कि मेरे पास टेम्परेचर हाई है, जैसे कि मेरे पास पीएच लो है, जैसे कि ध्यान सुनेंगे टेम्परेचर हाई है, जैसे कि मेरे पास पीएच लो है, और जैसे कि मेरे पास सॉल्ट सॉल्ट हाई है जहां पर, है ना, ऐसी कुछ कंडीशंस हैं जहां पर ऑक्सीजन एब्सेंट है। ये वो कंडीशंस हैं जिन्हें हार्श कंडीशन कहते हैं, क्योंकि बिना ऑक्सीजन के मुश्किल होता है। जहां नमक ज्यादा होता है, नमक ज्यादा होने से क्या नुकसान होता है बताओ सर? नमक ज्यादा होने से खट्टा लगता है, पिटाई खाएगा। नमक ज्यादा जब आपके आसपास होगा तो वो क्या करता है, पानी खींच देता है, मतलब वो सेल में से पानी निकल जाएगा। ठीक है, क्लियर है। तो ये हो गई कंडीशन। अब एवोल्यूशन ऑफ आर्की बैक्टीरिया क्या हुआ है, तो they evolve they evolve before eubacteria, है ना, ये पहले यू बैक्टीरिया से पहले इवॉल्व हुए थे। आर्की बैक्टीरिया हमारे पास, आर्की बैक्टीरिया हमारे पास तीन तरह के होते हैं, ध्यान सुनेंगे, तीन तरह के होते हैं। हमारे पास क्या होता है, हमारे पास कुछ डिफरेंस होता है, some difference in archaea and eubacteria. Archaea and eubacteria में हमारे पास क्या होगा, कुछ अंतर होता है। क्या अंतर होता है अभी बता देते हैं बेटा। आर्की बैक्टीरिया और यू बैक्टीरिया में कुछ अंतर जरूर होता है, क्लियर है। कौन सा अंतर होता है जरा देखो, ध्यान से देखो। सबसे पहला अंतर सुनना ध्यान से, सबसे पहला अंतर जो एनसीईआरटी लिखती है, एनसीईआरटी कहती है सेल वॉल डिफरेंट है। सेल वॉल डिफरेंट है किसकी, आर्की बैक्टीरिया की। जैसे कि इसकी सेल वॉल, इसकी सेल वॉल बनी है पेप्टाइडोग्लाइकेन की, और इसकी सेल वॉल बनी है सूडोमुरिन की। सूडोम्यूरिन, क्या ये हमें केमिकल याद करने हैं? नहीं, हम कह रहे हैं कि पेप्टाइडोग्लाइकेन का एक और नाम मान लो म्यूरिन है, तो इसकी सेल वॉल जो है वो म्यूरिन की नहीं बनी है, म्यूरिन की नहीं बनी है, ये किसी और चीज की बनी है। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं बताओ? किसी और चीज की सेल वॉल बनी है। क्लियर है? बोलो जल्दी से बेटा, ये चीज क्लियर है? जल्दी बताओ। ठीक है, क्लियर है यहां पर देखो, सही है। तो हमने क्या कहा, हमने कहा कि सेल वॉल में अंतर है। ये वाली जो बात है ना, ये एनसीईआरटी में नहीं लिखी, मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूं आपको। अब और क्या डिफरेंस होता है, अदर डिफरेंसेस देखो, अदर डिफरेंसेस कौन से होते हैं ये और समझ लो बेटा, ये एनसीईआरटी में नहीं है पर आपको बता रहे हैं। देखो क्या क्या होता है। एक और डिफरेंस होता है उसकी सेल मेम्ब्रेन में। किसमें होता है? सेल मेम्ब्रेन में डिफरेंस होता है। सेल मेम्ब्रेन में क्या डिफरेंस होता है सुनो, आपने पढ़ा है कि मेरे पास सेल मेम्ब्रेन you bacteria की ऐसे लिपिड की बाई लेयर होती है, और उसमें आप अगर एनसीईआरटी पढ़ोगे तो कुछ कहता है कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होता है ऐसा कुछ प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, ठीक है। तो हमारे पास यहां पर क्या क्या होता है, सबसे पहले लिपिड की बाई लेयर होती है, है ना, लिपिड की डबल लेयर होती है। फिर मेरे पास क्या होता है, मेरे पास अपना हम बोल सकते हैं कि सैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन की चेन होती है। ये बात समझ में आ रही है, हाइड्रोकार्बन की चेन होती है और एक लिंकेज होती है जो हम ग्लिसरॉल के साथ बनाते हैं, उसे ईस्टर लिंकेज कहते हैं। सर ये ईस्टर लिंकेज क्या मैं बता देता हूं। देखो प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाने के लिए ये कंपाउंड होता है, इसे क्या बोलते हैं, ग्लिसरॉल। क्या बोलते हैं, ग्लिसरॉल। इसके साथ ये लंबी चेन का कार्बोक्सिलिक एसिड, जिसे फैटी एसिड कहते हैं, लिंक करता है। ये सीओएच ग्रुप कार्बन की लंबी चेन के साथ है, इसे फैटी एसिड कहते हैं। तो फैटी एसिड जब इस सीओएच, ये सीओएच ग्रुप इस ओएच से रिएक्ट करेगा तो कौन सी लिंकेज बनेगी, ईस्टर, क्योंकि ये एसिड है, ये अल्कोहल है। तो आपको ये समझना है कि you bacteria की जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसमें लिपिड की बाइलेयर होती है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, उसके अलावा ईस्टर लिंकेज है। फैटी एसिड का ये ये सीओएच ग्रुप इस ओएच से रिएक्ट करता है। लेकिन जब हम बात करते हैं आर्की बैक्टीरिया की, तो उसमें क्या होता है, ये लिपिड की जो लेयर होती है ना, ये आपस में कनेक्ट हो जाती है ऐसे, इस वजह से मोनो लेयर बनती है। क्या बनती है, मोनो लेयर बनती है। उसके अलावा और कोई डिफरेंस होता है? हाँ, उसके अलावा इस लिपिड में ऐसे ब्रांचिंग होती है, जैसे मान लो ये कार्बन की चेन होती है, इसमें ऐसे ब्रांचिंग होती है, इसे कहते हैं ब्रांच चेन लिपिड। इसके अलावा कोई डिफरेंस होता है क्या? हाँ सर होता है, बिल्कुल होता है। इसके अलावा डिफरेंस ये है कि इथर लिंकेज होती है। कौन सी लिंकेज होती है? इथर लिंकेज होती है। ये तीन डिफरेंस हमारे पास प्रेजेंट है। ये क्या है? तीन डिफरेंस हमारे पास प्रेजेंट है। कौन कौन से तीन डिफरेंसेस हैं जरा देख लेते हैं।
पहला क्या है? Cell wall. सेल वॉल बना है स्यूडोम्यूरिन का। फिर हमारे पास सेल वॉल को हमने क्या बोला है? पेप्टाइडोग्लाइकन। सेल मेम्ब्रेन जो है वो किसकी है? यहां पर लिपिड की बाई लेयर है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है और ईस्टर लिंकेज है। यहां पर क्या है? मोनोलेयर है, ब्रांच चेन लिपिड है और ईथर लिंकेज है। क्लियर है कि नहीं बताओ? क्लियर है कि नहीं? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। ठीक है, तो ये डिफरेंसेस में से आपने कौन सा याद करना है? देख बेटा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग तो क्लियरली सेल वॉल लिखा हुआ है, और मैं ये जो चीजें बता रहा हूं ना, ये जैसे ब्रांच चेन लिपिड वगैरह है, ब्रांच चेन का क्या मतलब होता है? जैसे मान लो ये पोलर हेड है और ये हाइड्रोकार्बन की टेल होती है, मतलब ये किसकी बनी है? ये ऐसे कार्बन की चेन होती है, इस पे ऐसे ब्रांचिंग होती है। इसमें ब्रांच चेन लिपिड की वजह से वो हार्श कंडीशन में सर्वाइव कर सकते हैं। क्लियर है सर? इसके अलावा भी कोई डिफरेंस होता? हाँ हाँ, कहां डिफरेंस होता? राइबोसोम में। उसके अलावा कहां डिफरेंस होगा? राइबोसोम में। राइबोसोम पता है आपको? हाँ सर पता है। राइबोसोम कौन से वाला होगा? सेवेंटी एस। इसमें भी राइबोसोम कौन से वाला होगा? सर सेवेंटी एस ही होगा। लेकिन सेवेंटी एस में दो सब यूनिट होती है, एक होती है फिफ्टी एस और एक होती है थर्टी एस। इसमें भी दो सब यूनिट होंगी, फिफ्टी और थर्टी होगी। अब ये जो थर्टी एस सब यूनिट है ना, इसके अंदर sixteen S R R N A होता है, इसके थर्टी एस के अंदर sixteen S R R N A होता है। इसमें डिफरेंस है। मतलब क्या हुआ? क्या इसमें सिक्सटीन एस नहीं है, लेकिन इन दोनों का sixteen S R R N A अलग अलग होता है। तो आपने क्या सीखा? आपने सीखा कि यार हम क्या कर रहे हैं, जो monera है उसको क्लासीफाई कर रहे हैं एक ऐसे बैक्टीरिया में जो आर्की बैक्टीरिया, पुराना बैक्टीरिया, और फिर दूसरा है यू बैक्टीरिया। आर्की बैक्टीरिया मुश्किल कंडीशन में आए थे। मैंने चार मुश्किल कंडीशन बता दी, टेम्परेचर हाई होना, पीएच लो होना मतलब एसिडिक होना, एनारोबिक कंडीशन, ऐसे बता दी। अगला पॉइंट ये है कि जो आर्की बैक्टीरिया है ना, उनके साथ क्या डिफरेंस है। सेल वॉल में डिफरेंस होता है जो एनसीईआरटी में लिखा है। उसके अलावा उसकी जो सेल वॉल होती है ना, उसको स्यूडोम्यूरिन बोल देते हैं। म्यूरिन किसके लिए एक और नाम है? पेप्टाइडोग्लाइकन के लिए। उसके अलावा हमें कुछ डिफरेंसेस सेल मेम्ब्रेन में मिलते हैं। क्या सर हमें तीनों याद करने, मर्जी है छोड़ भी सकते हो। उसके अलावा क्या होता है, राइबोसोम में sixteen S R R N A होता है, वहां डिफरेंस मिलते हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि sixteen S R R N A ही रीजन था सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन का। Sixteen S R R N A ही रीजन था किसका? सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन का रीजन था। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? सोच लो। हाँ सर आ गई। ठीक है, अब हम क्या करेंगे बेटा, आर्की बैक्टीरिया की टाइप पढ़ेंगे, क्योंकि ये आर्की बैक्टीरिया भी है ना, इनकी भी तीन टाइप होती है। सुनना ध्यान से, इनकी भी तीन टाइप होती है। सबसे पहले होते हैं जिन्हें हम कहते हैं मिथेनोजन। जैसे जब भी वर्ड जन आ रहा हो ना, इसका मतलब होता है बनाने वाला, जन मतलब बनाने वाला। तो मिथेनोजन जो है वो क्या बनाते हैं? मीथेन बनाते हैं। मतलब क्या हुआ, ये जो आर्की बैक्टीरिया है ये कहां मिलेंगे? फाउंड इन, कहां मिलते हैं? फाउंड इन सबसे पहले गट ऑफ रूमिनेंट। ये क्या होता है? रूमिनेंट क्या होता है भाई? रूमिनेंट होते हैं जुगाली करने वाले, जैसे तुम जुगाली करते हो नहीं, जो जानवर चारा खाने के बाद जुगाली करते हैं उसके स्टमक में हमारे पास मिथेनोजन नाम का बैक्टीरिया मिलता है। और कहां मिलते हैं? Marshy area. और कहां मिलते हैं? Marshy area. यहां पर कॉमन बात क्या है, ये एनएरोबिक कंडीशन है। एनएरोबिक का मतलब होता है जहां पर मेरे पास ऑक्सीजन नहीं है, जहां पर मेरे पास क्या है, नो ऑक्सीजन। ये वहां मिलते हैं बेटा जहां ऑक्सीजन नहीं होती। तो मिथेनोजन जो है वो बिना ऑक्सीजन के सरवाइव करते हैं, इसीलिए इन्हें कहते हैं ऑब्लिगेट। ऑब्लिगेट मतलब मजबूरी है। कैसी कंडीशन में रहना? एनएरोबिक कंडीशन में। मतलब क्या हुआ, मिथेनोजन वो बैक्टीरिया है, वो आर के बैक्टीरिया है जो रूमिनेंट्स में मिलेंगे, मार्शी एरिया में मिलेंगे। जो दलदली एरिया होता है ना, जहां पानी, देखो दलदली एरिया क्या होता है, मार्शी एरिया में प्लांट वगैरह कोई एनिमल डूब गया तो वहां पर कंडीशन कैसी है, एनारोबिक, ऑक्सीजन नहीं है, वहां पर मीथेन बनती है। वहां पर क्या बनती है, मीथेन बनती है। ये बैक्टीरिया मीथेन बनाते हैं। क्लियर है, ये चीज समझ में आ रही है। और मीथेन किससे बनाते हैं, किसी भी चीज से बना सकते हैं। ये जैसे आपने सुना होगा CO2, ये CO2 से मीथेन बना सकते हैं, है ना, ऐसा कुछ कर सकते हैं। और ये बिना ऑक्सीजन के ग्रो करते हैं बेटा, इसलिए इनको कहते हैं ऑब्लिगेट एनारोब, मतलब बिना ऑक्सीजन के ये ग्रो कर जाते हैं, ऑब्लिगेट एनारोब है। ठीक है, क्लियर है, यहां तक समझ में आ रही है, हाँ ना। बायोगैस प्लांट में इन्हीं को यूज करते हैं। क्लियर है, बिना ऑक्सीजन के सर्वाइव करते हैं। अब आ जाओ जरा दूसरे, दूसरे होते हैं जिन्हें हम कहते हैं हेलो। हेलो का क्या मतलब होता है, सॉल्ट। फाइल्स मतलब सॉल्ट में ग्रो करने वाले। तो ये कहां ग्रो करते हैं, grow in a salty condition. Salty condition मतलब जहां सॉल्ट ज्यादा, ऐसी कोई कंडीशन जानते हो जैसे डेड सी है, वहां पर मिल जाएंगे। तो सॉल्ट में ग्रो कैसे कर पाते हैं, कुछ ना कुछ एडेप्टेशन है, क्या हमें करनी है, नहीं। पर सॉल्ट में आपको पता है प्रॉब्लम होती है, हाँ सर होती है, क्या, पानी निकल जाता है। तीसरे हमारे पास है जिनका नाम है थर्मो। थर्मो का मतलब होता है तापमान, एसिडो, एसिडो का मतलब होता है एसिड, फाइल का मतलब लविंग। तो हमारे पास क्या है, हमारे पास क्या है, थर्मो का मतलब हो गया टेम्परेचर, टेम्परेचर मतलब हाई, एसिडो का मतलब हो गया एसिड, एसिड मतलब लो पीएच। तो जहां पर यह कंडीशन मिलती है, ठीक है, टेम्परेचर कितना हाई, लगभग 80 डिग्री सेल्सियस, पीएच कितनी, लगभग 2 के आसपास। ऐसा एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूं जो क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे, थर्मस एक्वेटिकस।
थर्मस एक्वेटिकस नाम का एंजाइम आप बायोटेक में पढ़ोगे। ये वो बैक्टीरिया है जो हाई टेम्परेचर पे ग्रो करता है। एनसीईआरटी ने लिखा है difference in structure of cell wall या सेल मेम्ब्रेन हेल्प करती है इन्हें सर्वाइव करने पे। तो आर्की बैक्टीरिया हार्श कंडीशन में मिलेंगे, सेल वॉल में अलग होता है। तीन तरह के हैं, मिथेनोजन, हेलोफाइल, थर्मोएसिडोफाइल। सर आपने जो और डिफरेंसेस लिखा है करने हैं, sixteen S R R N A six kingdom classification का आधार बनता है और monera को ही स्प्लिट करके हम दो अलग अलग किंगडम बना देते हैं। इसका मतलब पांच किंगडम से छह किंगडम किसके आधार पे बना, sixteen S R R N A, मतलब राइबोसोम के आधार पे। ठीक है, क्लियर है? तो चलिए एक बार देख लेते हैं हम लोग आर्की बैक्टीरिया की बात देख लेते हैं। आइए देखिए, ये आर्की बैक्टीरिया के बारे में दे रखा है, है ना। एनसीईआरटी साथ के साथ हम कर रहे हैं ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। देखो एनसीईआरटी कहती है they live in some of the most harsh habitat, ठीक है, extreme salty area, hot spring मतलब जहां गर्म पानी है, थर्मोएसिडोफाइल, या marshy area methanogen. Archaebacteria दूसरे बैक्टीरिया से किस में अलग है, सेल वॉल में, स्ट्रक्चर में, and feature is responsible for extreme condition, यही फीचर है इनके रिस्पॉन्सिबल, मतलब वहां रहने का। मिथेनोजन कहां प्रेजेंट है, गट, गट मतलब उसके स्टमक में, रूमिनेंट जुगाली करने वाले, काउ और बफेलो जैसे, and they are responsible for production of methane, biogas जिसे कहते हैं, ठीक है, किससे, डंग से। क्लियर है, यहां तक समझ में आ रही है? अब चलिए आगे चलेंगे। अब हम बात करते हैं टाइप ऑफ यू बैक्टीरिया, मतलब you bacteria की भी टाइप होती है। तुम्हारे सिलेबस में you bacteria की मेनली दो टाइप पढ़ाई है एनसीईआरटी ने, मेनली दो टाइप पढ़ाई है। सबसे पहली टाइप पढ़ाई है साइनोबैक्टीरिया, जिसे ब्लू ग्रीन एल्गी भी कहते हैं। दूसरी टाइप पढ़ाई है माइकोप्लाज्मा। अदर एग्जाम्पल में नाम लिख देता हूं, पहला एक्टिनोमाइसिटीज। एक्टिनोमाइसिटीज एक पूरा ग्रुप है बैक्टीरिया का, इसमें हमारे पास फ्रैंकिया वगैरह आ जाते हैं, फ्रैंकिया हो गया और, और कौन से आ जाएंगे, माइकोबैक्टीरियम हो गया, ये बैक्टीरिया आते हैं। तो एक ग्रुप ये है जो आपको याद रखना है, ठीक है, क्लियर है। और इसमें आ जाते हैं स्ट्रेप्टोमाइसिस, ये एंटीबायोटिक बनाता है। मेरी बात समझ में आ रही है बेटा? तो एक्टिनोमाइसिटीज एक ग्रुप है पूरा, वो याद कर सकते हो, ठीक है, वो याद कर सकते हो। बाकी ये दोनों डिटेल में पढ़ना है। तो you bacteria जिसे हम क्या बोलते हैं, ट्रू बैक्टीरिया कहते हैं, है ना, ट्रू बैक्टीरिया कहते हैं। और जो नॉर्मल आपके आसपास मिलते हैं उनमें दो बड़े एग्जाम्पल आपने पढ़ने हैं डिटेल में, एक साइनोबैक्टीरिया, दूसरा माइकोप्लाज्मा। ये दो बड़े एग्जाम्पल्स हैं जो तुम्हारे सिलेबस में डिटेल में है, एक साइनोबैक्टीरिया, दूसरा माइकोप्लाज्मा। आ जाओ जल्दी से बात करते हैं साइनोबैक्टीरिया की, ठीक है। ध्यान से सुनना, मैं आपको फिर बोल रहा हूं, इस टॉपिक को पढ़ते वक्त आपको हमेशा एक सीक्वेंस पकड़ के चलना है। सबसे पहले हम हैबिटाट पढ़ते हैं, फिर हम स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, फिर न्यूट्रिशन पढ़ते हैं, या कुछ मतलब और डिटेल न्यूट्रिशन, रिप्रोडक्शन, इनकी बात करते हैं। अगर एनसीईआरटी से पूछो तो एनसीईआरटी कहती है साइनोबैक्टीरिया कहां कहां मिलते हैं, फ्रेश वाटर में, ऐसा पानी जो ताजा पानी होता है जिसमें नमक कम है। उसके अलावा मैरीन में जहां नमक ज्यादा है, एंड टेरेस्ट्रियल सॉइल में। क्लियर है? टेरेस्ट्रियल सॉइल में। दूसरा स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर क्या है? स्ट्रक्चर हमारे पास क्या है, हम बात करेंगे, सुनना ध्यान। स्ट्रक्चर देखो, ये साइनोबैक्टीरिया एक तो सिंगल सेल के हो सकते हैं, इस तरीके से फिलामेंट हो सकता है, और इस तरीके से कई फिलामेंट एक साथ हो सकते हैं ऐसे। इसको हम कहते हैं यूनिसेलुलर। ध्यान सुनेंगे, एक हो सकता है यूनिसेलुलर मतलब सिंगल सिंगल सेल होगा। दूसरा ये चेन, इसको बोलते हैं फिलामेंटस। और तीसरा हम लोग क्या बोल सकते हैं बेटा, तीसरा हम लोग क्या बोल सकते हैं, ध्यान दो, फिलामेंटस। और तीसरा हम लोग कहते हैं कॉलोनियल। कॉलोनियल मतलब कॉलोनी। तो हमारे पास एक हो गया यूनिसेलुलर, दूसरा हो गया, सॉरी, एक हो गया यूनिसेलुलर, दूसरा हो गया फिलामेंटस, और तीसरा हमारे पास कॉलोनियल। एनसीईआरटी ने बोला है कि इसके बाहर ऐसा कुछ चिपचिपी सी परत होती है ऐसे, ये, जिसे हम क्या बोल सकते हैं, म्यूसिलेज की कवरिंग। म्यूसिलेज, एनसीईआरटी ने डायग्राम में म्यूसिलेज लिखा है, म्यूसिलेज की कवरिंग है ऐसा। तो साइनोबैक्टीरिया अकेले मिल सकता है, ऐसे चेन में मिल सकता है, और ये मिल सकता है। अब आपको मैं इसके सेल की डिटेल बता रहा हूं। मैं क्या बता रहा हूं, सेल की डिटेल बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। आपने अगर बेटा याद किया हो प्रोकैरियोटिक सेल, तो साइनोबैक्टीरिया एक नॉर्मल प्रोकैरियोटिक सेल है, पर इसकी सेल वॉल थिन है, ये ग्राम नेगेटिव होता है। ये क्या होता है, ग्राम नेगेटिव। इसमें फ्लैजिला नहीं होता, हमेशा याद रखना, फ्लैजिला नहीं होता इसमें। अगर मैं इसके सेल की डिटेल दिखाऊं तो साइनोबैक्टीरिया जो होगा उसमें फ्लैजिला नहीं होता। उसके अलावा इसमें याद करो हमने पढ़ा था क्रोमैटोफोर प्रेजेंट होते हैं। क्रोमैटोफोर क्या होते हैं? जब आप देखोगे साइनोबैक्टीरिया, उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड है और इस पर पिगमेंट लगा हुआ है क्लोरोफिल ए। तो क्रोमैटोफोर होते हैं जिस पर कौन सा पिगमेंट होता है, क्लोरोफिल ए प्रेजेंट होता है। और हमेशा याद रखना क्लोरोफिल ए जब भी होगा, क्लोरोफिल ए जब भी होगा तब पानी ब्रेक करेगा और क्या बनेगा, ऑक्सीजन प्रोड्यूस होगा। तो इसीलिए हम कह सकते हैं ये ऑक्सीजेनिक होते हैं, मतलब ऑक्सीजन बनाते हैं। समझ में आ रहा है? तो साइनोबैक्टीरिया जिसे हम ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं वो ग्राम नेगेटिव है, उनमें फ्लैजिला नहीं होता, क्रोमेटोफोर होता है, गैस वैक्यूल होता है। क्या होता है, गैस वैक्यूल। ठीक है, ये चीजें हमने पढ़ी थी। अब मेरी बात सुनो ध्यान से, ध्यान से सुनना। हमारे पास क्या होगा, ध्यान से सुनो बेटा, हमारे पास क्या होगा जब हम साइनोबैक्टीरिया को देखते हैं, ध्यान से देखें, ये साइनोबैक्टीरिया का सेल है, सही है सर, ये साइनोबैक्टीरिया के ऐसे सेल है।
साइनोबैक्टीरिया की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो ऐसे अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड हो जाती है, ऐसे उस पर पिगमेंट लग जाते हैं। तो ये वाला सेल क्या कर रहा है, ये वाला सेल क्या कर रहा है बेटा, ये फोटोसिंथेसिस कर रहा है। अगर ये सेल फोटोसिंथेसिस करता है, ध्यान सुनेंगे, फोटोसिंथेसिस करता है ये वाला सेल, अगर फोटोसिंथेसिस करता है तो ये साथ के साथ ऑक्सीजन भी बनाता है। इस बात में कोई डाउट है? नहीं। होता क्या है, साइनोबैक्टीरिया के कुछ सेल मॉडिफाई हो जाते हैं, उस मॉडिफाई सेल को कहते हैं हेट्रोसिस्ट। तो हेट्रोसिस्ट क्या है? ये मॉडिफाइड सेल है। क्या है? मॉडिफाइड सेल है। ये क्या करते हैं? ये नाइट्रोजन फिक्स करते हैं। नाइट्रोजन फिक्स करने के लिए क्या कंडीशन चाहिए? एक तो चाहिए एंजाइम। कौन सा एंजाइम? नाइट्रोजिनेज। उसके अलावा ऑक्सीजन नहीं चाहिए, नॉट, या ऑक्सीजन एब्सेंट होनी चाहिए, शुड बी एब्सेंट। तो अगर मैं आज आपसे एक सवाल पूछूं कि भाई मेरे पास ये वाले जो नॉर्मल सेल है, ये वाले जो नॉर्मल सेल है, ये तो फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं, ये वाले, ये वाले, लेकिन ये जो स्पेशल सेल है जिसे हेट्रोसिस्ट कह रहे हैं, क्या वो फोटोसिंथेसिस करेंगे? नहीं, क्योंकि फोटोसिंथेसिस करेंगे तो ऑक्सीजन बनेगी ना। तो हमने यहां पर यह समझा कि जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं वो सिंगल सेल के होते हैं, फिलामेंटस होते हैं, कॉलोनियल होते हैं। साइनोबैक्टीरिया में फ्लैजिला नहीं होता, ग्राम नेगेटिव होते हैं। उनमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन फोल्ड होकर एक स्ट्रक्चर बनाती है क्रोमेटोफोर, जिस पर क्लोरोफिल ए लगा रहता है। रूल ये है कि चाहे बैक्टीरिया हो चाहे प्लांट हो, जिन पर भी क्लोरोफिल ए होगा वो पानी को तोड़ के ऑक्सीजन बनाएंगे। तो क्या साइनोबैक्टीरिया ऑक्सीजेनिक है? बिल्कुल है। उसके अलावा हमने गैस वैक्यूल बताया था। अब मैं आपको यह कह रहा हूं कि कुछ साइनोबैक्टीरिया, सम साइनोबैक्टीरिया, सारे नहीं, सम साइनोबैक्टीरिया क्या करते हैं बेटा, क्या करते हैं? मॉडिफाई हो जाते हैं, modify to fix nitrogen, fix nitrogen, modify हो जाते हैं क्या करते के लिए? फिक्स नाइट्रोजन। ठीक है, फिक्स नाइट्रोजन। यहां तक समझ में आ रही है? ठीक है, क्लियर है, सही है। दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात, कंडीशन कैसी है? Condition is anaerobic. This means, this means इस मॉडिफाइड सेल का नाम हेट्रोसिस्ट है। दिस मींस हेट्रोसिस्ट में क्या नहीं होता? हेट्रोसिस्ट नॉट प्रोड्यूस ऑक्सीजन, इसका मतलब उसमें फोटोसिंथेसिस नहीं होती। यहां तक समझ में आ रही है कि नहीं आ रही, बताओ जल्दी से बेटा, यहां तक समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? इतनी बात क्लियर है। मैं आपको फिर रिपीट कर रहा हूं, आप में से शायद आपको पता है कि नहीं पता, याद रखना। नोट ये है और ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है। नोट ये है कि अगर किसी भी प्लांट या बैक्टीरिया या एल्गी में अगर क्लोरोफिल ए प्रेजेंट होता है तो वो क्या करते हैं, वो ऑक्सीजन बनाते हैं, हमेशा ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेंगे। आप प्लांट किंगडम में ले लो, एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, सब में क्लोरोफिल ए होना कंपलसरी है। ये ऐसा यूनिवर्सल पिगमेंट है जिसकी वजह से ऑक्सीजन बनती है। पर हेट्रोसिस्ट में क्लोरोफिल ए एब्सेंट कर दिया क्योंकि वहां नाइट्रोजन फिक्स करनी है, उसके लिए एंजाइम चाहिए नाइट्रोजनेज। जिस बच्चे को नहीं पता नाइट्रोजन फिक्स करने का मतलब नाइट्रोजन को कन्वर्ट करना अमोनिया में, ये वो फॉर्म है जो नाइट्रोजन फिक्स करती है। क्लियर है? ये वो फॉर्म है जो नाइट्रोजन फिक्स करती है। क्लियर है? ठीक है, डन है, ठीक है, सही है। हेट्रोसिस्ट समझ में। अब मेरी बात सुनो, होता क्या है बेटा, होता क्या है, सुनना ध्यान से। मैं आपको साइनोबैक्टीरिया के एग्जाम्पल बता रहा हूं, पर मैं अगर आपको बताऊं कि साइनोबैक्टीरिया के कितने एग्जाम्पल आपने याद करने हैं। एक याद साइनोबैक्टीरिया ग्रुप होता है, एक याद करना आपने नॉस्टॉक, एक याद करना है एनाबीना, एक याद करना आपने स्पिरुलिना, ये यूनिसेलुलर होता है, ये हमेशा सिंगल सेल का होता है, बाकी ये दोनों फिलामेंटस हो सकते हैं। उसके अलावा ऑसिलाटोरिया, ऑसिलाटोरिया, ये चार एग्जाम्पल याद करने। अब मैं आपको जरा साइनोबैक्टीरिया का रोल बताता हूं। रोल फर्स्ट, ये क्या है? Photosynthetic bacteria. फोटोसिंथेटिक में कौन सा न्यूट्रिशन है? इनका न्यूट्रिशन है ऑक्सीजेनिक, ऑक्सीजन बनाते हैं। Second, they can also fix nitrogen, also fix nitrogen. अब ये नाइट्रोजन दो तरीके से फिक्स करते हैं, मेरी बात ध्यान से सुने। मान लो ये मिट्टी है, सॉइल है, साइनोबैक्टीरिया यहां प्रेजेंट है, और ये मान लो किसी प्लांट की रूट है, साइनोबैक्टीरिया यहां प्रेजेंट है। अगर इसने बाहर से नाइट्रोजन लेकर उसको कन्वर्ट किया अमोनिया में, नाइट्रोजन को लेकर, तो ये हो गया फ्री लिविंग। फ्री लिविंग समझ में आता है भाई, फ्री रह रहा है और नाइट्रोजन फिक्स कर रहा है, मतलब सॉइल में फ्री है। और यहां पर अगर रूट के साथ ये फिक्स कर रहा है नाइट्रोजन, ये क्या है बेटा, ये साइनोबैक्टीरिया है। अगर ये नाइट्रोजन फिक्स कर रहा है तो इसे हम क्या बोलेंगे, सिम्बायोटिक बोलेंगे। क्या बोलेंगे? सिम्बायोटिक बोलेंगे। आई समझ नहीं आई? बोलो जल्दी से, आई समझ? हाँ सर आ गई।
तो हमने ये बोला है कि ये मेरे पास अमोनिया जो है ये फ्री लिविंग की बात हो गई, और मैंने क्या किया, ये रूट है, रूट में साइनोबैक्टीरिया फिक्स सिम्बायोटिक हो गया। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, समझ में आया। तो इसका मतलब नाइट्रोजन फिक्सेशन दो तरह की होती है, एक होती है फ्री लिविंग और एक होती है सिम्बायोटिक। सिम्बायोटिक का मतलब साइनोबैक्टीरिया किसी प्लांट के साथ रहता है। अब आपसे मैं पूछूं कोई एग्जांपल है, एक फर्न होता है बेटा, फर्न एक प्लांट है अजोला, उसकी लीफ में साइनोबैक्टीरिया रहता है, साइनोबैक्टीरिया नाइट्रोजन फिक्स करके वहां पर डाल देता है। तो हम ये चीज समझेंगे, एग्जाम्पल में लिख देते हैं, एग्जाम्पल में लिख देते हैं सिम्बायोटिक में अजोला। अजोला क्या है, फर्न है। उसके अलावा साइकस, साइकस की रूट होती है एक, उसके अंदर नाइट्रोजन फिक्स होती है। तीसरा क्या होता है बेटा, साइनोबैक्टीरिया फॉर्म ब्लूम। ब्लूम क्या होगा, ब्लूम क्या होता है भाई, जैसे मान लो ये पानी है, इस पानी में बहुत सारे साइनोबैक्टीरिया मतलब क्या हो गया, ग्रो कर गए, तो पानी ऐसा लगेगा पूरा हरा हरा सा। तो साइनोबैक्टीरिया फॉर्म ब्लूम, और वो एक तरीके से आ, मतलब पॉल्यूटेड, पॉल्यूशन हो जाता है, पॉल्यूटेड वाटर हो जाता है। ब्लूम मतलब अगर ज्यादा ग्रोथ हो गई, कोई चीज ज्यादा ग्रो करेगी तो भी पॉल्यूशन हो जाता है। क्लियर है? तो ये हमने क्या करा है बेटा, ये हमने साइनोबैक्टीरिया के बारे में बताया। तो आप कैसे याद करेंगे, सबसे पहले फ्रेश वाटर मेरीन टेरेस्ट्रियल है, स्ट्रक्चर यूनिसेलुलर फिलामेंटस कॉलोनियल है, ये यूनिसेलुलर, इसके बाद म्यूसिलेजनस शीथ है, उसके बाद ये यहां पे क्लोरोफिल ए है, क्रोमेटोफोर क्लोरोफिल ए प्रेजेंट है, गैस वैक्यूल, H2O ब्रेक करेगी, है ना, ऑक्सीजेनिक है। क्लियर? आगे आ जाते हैं। साइनोबैक्टीरिया, ध्यान सुनेंगे, cyanobacteria modified to fix nitrogen, condition is anaerobic, this means heterocyst not produce oxygen. Chlorophyll A present है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। हेट्रोसिस्ट मॉडिफाई सेल है, नाइट्रोजन से अमोनिया बना रहे हैं। बता बेटा, आया मजा नहीं आया? सोच सोच, तो तुझे क्या क्या पॉइंट आना। साइनोबैक्टीरिया को ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी शुरुआती नाम था, बाद में साइनोबैक्टीरिया रखा गया। उसका हैबिटेट पता होना चाहिए, सेल की डिटेल पता होनी चाहिए, और क्या पता होना चाहिए बेटा, जैसे उसमें फ्लैजिला नहीं होते, नॉन मोटाइल लिखेंगे, उसमें वो ग्राम नेगेटिव है, उसमें क्रोमेटोफोर होते हैं, गैस वैक्यूल होते हैं। कुछ साइनोबैक्टीरिया, एनसीईआरटी ने सम लिखा है, नाइट्रोजन फिक्स करते हैं, उन मॉडिफाइड सेल को कहते हैं हेट्रोसिस्ट। फिक्स करने का मतलब अमोनिया बनाना, उसमें ऑक्सीजन नहीं बनेगी, क्योंकि बेटा आपको समझना पड़ेगा नाइट्रोजिनेज नामक एंजाइम जो नाइट्रोजन फिक्स करता है उसे ऑक्सीजन पसंद नहीं, कहता मुझे ऑक्सीजन नहीं दो, और साइनोबैक्टीरिया ऑक्सीजन बनाता है। तो जो हेट्रोसिस्ट है वहां पर ऑक्सीजन एब्सेंट होती है, एनारोबिक कंडीशन बना देते हैं। ठीक है कि नहीं? आ जाओ, क्लियर है? अब जरा हम लोग बात कर लेते हैं, देखो दे भी रखा है यहां पर।
देखो कह रहा है कि भाई इस मोटाइल नॉन मोटाइल हो सकता। Cyanobacteria also referred as blue green algae, ये पुराना नाम है, ये नया नाम है। उनमें मैंने कहा ना कौन सा क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल है ग्रीन प्लांट जैसा, ठीक है, फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ है, यूनिसेलुलर होते हैं, कॉलोनियल फिलामेंटस, ठीक है, फ्रेश वाटर में, मेरीन में, मॉइस्ट सॉइल में मिल जाएंगे। टेरेस्ट्रियल मतलब गीली मिट्टी। The colonies are generally surrounded by gelatinous sheath या mucilaginous sheath. They are form blooms. Blooms मतलब पॉल्यूटेड वाटर में ब्लूम्स बहुत तेजी से ग्रो करते हैं। What is polluted water? ऐसा वाटर जिसमें न्यूट्रिशन ज्यादा, उसे पॉल्यूटेड वाटर कहते हैं, उसमें ब्लूम बनाएंगे, ठीक है, क्लियर है, बताओ जल्दी से। अच्छा, उसके बाद हम लिख रहे हैं कि हेट्रोसिस्ट होता है जो नाइट्रोजन, यहां पे लिखा है सम, है ना, ठीक है, ये बात हमने साइनोबैक्टीरिया, ये देखो यहां म्यूसिलेजिनस लिखा और वहां जिलेटिनस लिखा, एक ही बात है, है ना, जिलेटिनस और म्यूसिलेजिनस, ठीक है, क्लियर है। अब हम बात कर लेते हैं एक और बैक्टीरिया की जिसका नाम है माइकोप्लाज्मा, जिसका नाम क्या है, माइकोप्लाज्मा। चलिए बात करते हैं, क्या हुआ था बेटा, आ, हमारे पास माइकोप्लाज्मा एक ग्रुप है, मेरी बात सुनो, माइकोप्लाज्मा क्या एक ग्रुप है। Example of mycoplasma, example of mycoplasma, उसका नाम है एक बैक्टीरिया पीपीएलओ। पी से है प्लूरो, प्लूरो वर्ड कहां से आया आपको पता है, ये लंग्स की मेम्ब्रेन होती है, आउटर प्लूरा इनर प्लूरा, यहां पर एक लिक्विड होता है प्लूरल फ्लूइड। तो एनिमल्स के जो लंग्स के मेम्ब्रेन के बीच में फ्लूइड होता है ये वहां इंफेक्शन करता है, तो प्लूरो। दूसरा निमोनिया, लंग्स में इंफेक्शन हो रहा है निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, इसका फुल फॉर्म ये है। तो हम ये कह रहे हैं कि माइकोप्लाज्मा एक ग्रुप है, उसका एग्जाम्पल पीपीएलओ है। पीपीएलओ की फुल फॉर्म है प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। इसका जो साइज है ना 0.1 माइक्रोमीटर या एनसीईआरटी ने 0.3 माइक्रोमीटर दे रखा, छोटा साइज होता है। अब इसके क्या क्या पॉइंट्स हैं। पहला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, इनमें सेल वॉल नहीं होती। क्या एब्सेंट होती है? सेल वॉल एब्सेंट होती है। इस वजह से प्लाज्मा मेम्ब्रेन है तो क्या नहीं होगी, शेप नॉट फिक्स। अगर सेल वॉल नहीं है तो इन्हें क्या बोलोगे, ग्राम नेगेटिव बोल दें? हाँ सर ग्राम नेगेटिव बोल दो। इनमें फ्लैजिला भी नहीं होता। क्या नहीं होता? फ्लैजिला नहीं होता। और क्या होते हैं बेटा, ये स्मॉलेस्ट साइज के होते हैं, स्मॉलेस्ट साइज का सेल है। इनसे छोटा वायरस होता है तो सबसे छोटा सेल तो वायरस हो गया, नहीं हुआ, क्योंकि वायरस जो है ना बेटा वो सेल नहीं है भाई, वायरस सेल थोड़ी है। तो सेल वॉल एब्सेंट है, ग्राम नेगेटिव है, फ्लैजिला नहीं होता, सबसे छोटे साइज के हैं। और ये कैसे होते हैं बेटा, फ्री लिविंग हो सकते हैं। फ्री लिविंग होंगे तो सैप्रोफिटिंग होंगे। सैप्रोफिटिक मतलब मरी हुई चीज पे फीड करेंगे। एंड अगर सिम्बायोटिक होंगे, सॉरी, और क्या हो सकते हैं, पैरासिटिक हो सकते हैं प्लांट एंड एनिमल में।
पैरासाइट हो सकते हैं किस पे, प्लांट और एनिमल पे। ये पॉइंट्स ध्यान रखने हैं। तो आपको ये समझना है बेटा, एक खास तरह के बैक्टीरिया डिस्कवर हुए थे जिनका साइज बहुत छोटा था, उनमें से एक एग्जांपल है पीपीएलओ। वो बैक्टीरिया के बाद सेल वॉल नहीं होती थी, इसलिए शेप फिक्स नहीं रहती थी। सेल वॉल नहीं है तो ग्राम नेगेटिव बोलेंगे, क्योंकि ग्राम नेगेटिव वही होता है ना कि सेल वॉल थिन हो, यहाँ तो है ही नहीं। दूसरा क्या है बेटा, ये ये बहुत छोटे साइज के होते हैं और एक इंपॉर्टेंट चीज क्या है, कैन सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन। ये बिना ऑक्सीजन के भी जिंदा रह सकते हैं। कैन लिखा है, ऑलवेज नहीं लिखा। कैन सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन, बिना ऑक्सीजन के सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। और प्लांट्स और एनिमल्स दोनों में डिजीज करते हैं। यहां तो हमने पीपीएलओ लिख दिया ना, जो कैटल, कैटल मतलब गाय भैंस के प्लूरल फ्लूइड में मतलब कर रहा है इन्फेक्शन, पर दोनों में कर सकते हैं। क्लियर है कि नहीं बताओ, क्लियर है कि नहीं? तो आपने क्या ध्यान रखना है बेटा, जब हमने क्लासिफिकेशन पढ़ी है ना यू बैक्टीरिया की, उसमें हमने एक तो साइनोबैक्टीरिया बता दिया, दूसरा माइकोप्लाज्मा बता दिया। अदर एग्जाम्पल में एक ग्रुप है एक्टिनोमाइसिटीज। फ्रैंकिया क्या करता है, ये फिक्स करता है नाइट्रोजन। ये एक्टिनोमाइसिटीज जो होती है ग्राम पॉजिटिव होते हैं ये सारे ग्रुप। तो ये क्या है, एक ग्रुप है, उसके अंदर ये सब जीनस है। तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस करता है, ट्यूबरकुलोसिस टीबी सुना है आपने। और स्ट्रेप्टोमाइसिस क्या बनाता है, एंटीबायोटिक प्रोड्यूस करता है। और ये सारे बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव होते हैं। ये ग्रुप का नाम एक्टिनोमाइसिटीज है। वैसे नहीं करना अगर चाहो तो, पर दिमाग में ये रखो कि फ्रैंकिया भी नाइट्रोजन फिक्स करता है और राइजोबियम भी फिक्स करता है। राइजोबियम ग्राम नेगेटिव है, ग्राम पॉजिटिव है। एक्टिनोमाइसिटीज जो होती है बेटा, वो एक्चुअल में क्या है, एक तरीके से बैक्टीरिया है, लेकिन कुछ फीचर फंजाई जैसे हैं, इसलिए इसका कॉमन नेम रे फंजाई है। कुछ फीचर फंजाई जैसे कैसे हैं, उसका स्ट्रक्चर ऐसा है। हो जाएगा? हाँ सर, ठीक है, चलिए आगे, चलिए चलते हैं आगे। चलिए, तो आपने जितना मैं करा रहा हूं बेटा उसके बाहर तो जाएगा नहीं। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही बता दिया आपको कि ये नाइट्रोजन फिक्स करता है किसमें, नॉन लेग्यूमिनस, ऐसे प्लांट जो लेग्यूम्स नहीं है, है ना, सही है सर। और ये ट्यूबर, तो ये तीनों जीनस हैं, किसके अंदर आएंगे, एक्टिनोमाइसिटीज, जिसे हम रे फंजाई भी कहते हैं, ठीक है। तो ये खत्म हो गया आपका क्या बेटा, ये खत्म हो गया आपका क्या, बेसिकली हमने आ, ये कंप्लीट कर लिया। जैसे माइकोप्लाज्मा दे रखा है, mycoplasma are organism that completely lack cell wall, cell wall नहीं होती, they are the smallest living cell, है ना, और survive, can survive without oxygen. और ये पैथोजेनिक, पैथोजेनिक मतलब डिजीज कर सकता है प्लांट, एनिमल्स और प्लांट में, ठीक है, क्लियर है। देखो ऑक्सीजन कौन नहीं बनाएगा, नॉस्टॉक बनाएगा, नॉस्टॉक में क्लोरोफिल होता बनाएगा। कारा बनाएगा, कारा ग्रीन एल्गी है, तो मैंने कहा ना पूरे के सारे प्लांट बनाएंगे, ये भी बनाएगा, ये भी बनाएगा, ये नहीं बनाएगा, क्योंकि ये कौन सा है बेटा, ये एनऑक्सीजेनिक है भाई। ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया वगैरह क्या होते हैं, एनऑक्सीजेनिक। कितना अच्छा क्वेश्चन है। नॉस्टॉक क्यों बनाएगा, क्योंकि इसमें क्लोरोफिल ए है। ये साइकस भी क्या है, जिम्नोस्पर्म में क्लोरोफिल ए होगा, इसमें भी क्लोरोफिल होगा, पूरा प्लांट किंगडम में क्लोरोफिल ए होता है। तो आंसर इसलिए ये आएगा, अगर आपको समझ में आ रही हो मेरी बात, ठीक है। देखो monera के लिए क्या ट्रू नहीं है, they are pro, they may be autotrophic, they produce by mitosis. Monera में क्या होती है, बाइनरी फिजन होती है, माइटोसिस नहीं होती। सेल वॉल किसमें नहीं है बताओ, माइकोप्लाज्मा में नहीं है। नहीं, माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल नहीं है। मैं कुछ क्वेश्चंस आपको दिखा रहा हूं, आपने चैट में उसके आंसर्स बताने हैं मुझे, ठीक है। सबसे पहले मिथेनोजन बिलोंग टू 2016 का है ये क्वेश्चन नंबर 18, चैट में आंसर चाहिए। प्रिमिटिव प्रोकैरियोट्स, इसमें भी चैट में आंसर चाहिए, 2016 का ये, ठीक है। उसके बाद न्यूक्लियर मेम्ब्रेन किसमें नहीं होती, nuclear membrane is absent in nuclear membrane, मतलब प्रोकैरियोटिक सेल की बात कर रहे हैं, कर पाएंगे? Cyanobacteria is also referred to as, इन चार क्वेश्चंस के आप आंसर देंगे, ठीक है। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, अब हम बात कर रहे हैं, या इसका भी दे दें, देख लो सारे प्रीवियस ईयर आपसे बन जाएंगे। हॉट स्प्रिंग है ना, कहां मिलेगा मिथेनोजन, कहां मिलेगा? पॉल्यूटेड स्ट्रीम में, कैटल यार्ड में। कैटल यार्ड में क्यों मिलेगा? क्योंकि वहां क्या होगा, भैंस का गोबर, सही है। चलो स्टार्ट करते हैं protista को, ठीक है। protista को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगा आपसे। मैं आपसे सिंपल सिंपल कुछ बातें करूंगा। आपने बेटा monera पूरा पढ़ लिया, monera में आपको ये समझ में आ गया कि यार monera सिंगल सेल के थे, उनके एक बेसिक फीचर है और उनमें से कुछ टाइप पढ़ी हमने, you bacteria, archaebacteria. Archaebacteria के खुद तीन एग्जाम्पल पढ़े हमने, और you bacteria में मेन जो आपने साइनोबैक्टीरिया और किसके बारे में जानना, माइकोप्लाज्मा में। अब हम आगे की कार्रवाई बढ़ाते हैं और protista की बात करते हैं। ये दूसरी किंगडम है, सेकंड किंगडम है। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि सबसे पहले अगर बैक्टीरिया आए तो कहां आए होंगे? सर पानी में आए होंगे। कैसे थे? सिंगल सेल के थे। तो protista क्या था? पहला यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म था, पहला यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स था। मतलब मैं आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जो monera थे ना, monera जो थे उसमें सभी ऑर्गेनिज्म प्रोकैरियोटिक थे। प्रोकैरियोटिक का क्या मतलब होता है? प्रोकैरियोटिक थे और साथ के साथ वो यूनिसेलुलर थे। सर आपने फिलामेंटस भी तो बनाया, उसे यूनिसेलुलर ही होता है, मतलब फिलामेंट एक शेप है पर यूनिसेलुलर, ये पॉइंट्स था। और ये कहां इवॉल्व हुए थे? ये इवॉल्व हुए थे पानी में। ये किसमें इवॉल्व हुए थे? पानी में इवॉल्व हुए थे। अब क्या हुआ कि monera से अब protista इवॉल्व हुआ। तो जो protista है, जो हमारे पास क्या है, protista है, protista कैसे हैं? यूकैरियोटिक है।
यूकैरियोटिक सेल है। कैसा है भाई? अपना यूनिसेलुलर है। कैसा है? अपना यूनिसेलुलर है, ठीक है। कैसा है? यूनिसेलुलर है, ठीक है। तो आपको यह समझना पड़ेगा कि monera एक तरीके से प्रोकैरियोटिक सेल थे और सिंगल सेल के थे। अब अगर मैं कहूं protista क्या है, protista वो ग्रुप है जिसमें सारे के सारे यूकैरियोटिक सेल वाले सिंगल सेल वाले आते हैं। मतलब यह हुआ कि monera से जब protista इवॉल्व हुआ तो वो पानी में ही हुआ होगा। और आपको यह समझना है कि प्रोकैरियोटिक सेल में डीएनए ऐसे रहता है, यूकैरियोटिक सेल थोड़ा बना होता है जिसमें प्रॉपर न्यूक्लियस बनता है और काफी सारी यहां पे डीएनए अंदर क्रोमेटिन की फॉर्म में होता है। और आपके पास काफी सारी ऑर्गेनल्स होती हैं, जैसे मान लो ये मेरे पास माइटोकॉन्ड्रिया, इसमें मेम्ब्रेन बनी हुई है। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि जितने भी सिंगल सेल के, जितने भी सिंगल सेल के यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है वो सारे protista kingdom में रख दिए गए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सारे यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, जितने भी सिंगल सेल के यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है वो सारे के सारे protista kingdom में रख दिए गए। कोई डाउट है तो बताओ, कोई डाउट है तो बताओ। वो सारे के सारे protista में रख दिए गए। क्लियर है? जल्दी बताओ, क्लियर है? तो हमने यहां पर बात करी है monera की, prokaryotic cell evolve in water. फिर हमने लिखा है protista यूकैरियोटिक सेल यूनिसेलुलर, ठीक है, सही है, क्लियर समझ में आ रहा है। तो अब मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूं, protista के जनरल फीचर। मान लो मैं आपसे कहता हूं कि यार देखो protista एक किंगडम है, उसमें कौन आएगा, सिंगल सेल के यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। तो मैं अगर आपको एक जनरल फीचर की बात करूं कि protista के जनरल फीचर क्या होंगे, तो ये भी मुझे, क्योंकि हमेशा याद रखना बेटा, सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म हमेशा एक्वस एनवायरनमेंट में मिलता है। एक्वस मतलब जहां पानी हो, एक्वेटिक एनवायरनमेंट में। रीजन क्या है, पानी से ऑक्सीजन लेना, CO2 छोड़ना उसमें, और खाना लेना बाहर, ये सब आसान रहता है पानी में। क्लियर है कि नहीं बताओ, बताओ, ठीक है। तो चलते हैं आगे। हम बात कर रहे हैं बेटा फीचर ऑफ protista की, ठीक है। फीचर ऑफ protista, सबसे पहले क्या ये भी पानी में मिलते हैं? तो इनका जो हैबिटाट है वो क्या है, वाटर, पानी है। दूसरा, दूसरा protista की पूरी किंगडम के मेंबर यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि वो वेल डिफाइंड न्यूक्लियस रखते हैं, हाँ सर, उनका न्यूक्लियस वेल डिफाइन है। फोर्थ, उनमें ऑर्गेनल्स मेम्ब्रेन बाउंड है, क्योंकि यूकैरियोट होंगे ना, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स हैं। अब क्या वो डिवीजन बैक्टीरिया जैसे करेंगे, जैसे उसका डीएनए डिवाइड हो जाता? नहीं, इनमें प्रॉपर माइटोसिस होगी। तो इनमें क्या होगा, प्रॉपर सेल डिवीजन होती है, जैसे कि माइटोसिस टाइप की, है ना, माइटोसिस टाइप की। अब बैक्टीरिया में हमने जब पढ़ा था सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, मैंने क्या बोला था, जब एक बैक्टीरिया का डीएनए दूसरे में जाएगा, जब एक बैक्टीरिया का डीएनए दूसरे में जाएगा, सुने ध्यान से, तो क्या होगा, उसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहेंगे। उसे हम क्या कहेंगे, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहेंगे। ठीक है सर, बिल्कुल कहते हैं। ठीक है, अब मैं यहां पर यह कह रहा हूं बेटा, अब मैं यहां पर यह कह रहा हूं, उसको हमने प्रॉपर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोला, तो सॉरी, उसको हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बैक्टीरिया के लिए बोला। लेकिन अगर आपको याद हो, मैंने ये भी बोला था कि, अ, प्रॉपर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए, जिसे ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं, वहां पर गैमेट्स और जाइगोट बनने चाहिए। तो अगर मैं यहां पर लिखता हूं ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, तो उसमें क्या होगा, उसमें क्या होगा हमारे पास, उसमें हमारे पास गैमेट्स फॉर्म होंगे और क्या होगा, जाइगोट फॉर्म होगा। गैमेट्स फॉर्म होंगे और क्या होगा, जाइगोट फॉर्म होगा। ये समझ में आ रहा है? तो ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो है जिसमें हमारे पास गैमेट्स बनेंगे और हमारे पास क्या होगा, जाइगोट बनेगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? बताओ, क्या इतनी बात समझ में आ रही है कि ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो है जिसमें गैमेट्स बनेंगे और जाइगोट बनेगा, प्रॉपर तरह से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है। अब मेरी बात सुनना, ऐसे समझो, हमने पढ़ा पहली किंगडम आई monera. monera में सारे सेल कैसे थे बेटा बताओ? प्रोकैरियोटिक। फिर उसके बाद आई किंगडम protista. protista के अंदर सारे के सारे ऑर्गेनिज्म कैसे थे सर? यूकैरियोटिक थे, सिंगल सेल के, सही है। कैसे थे? यूनिसेलुलर थे। अब आपके पास तीन किंगडम और हैं, एक है फंजाई, एक है प्लांटेई, एक है मेरे पास एनिमिलिया। ठीक है, ये सारे के सारे कैसे हैं? मल्टी सेलुलर है, मतलब इनमें सब में एक से ज्यादा सेल है। पर ये है तो यूकैरियोटिक, पर ये सारे तीनों क्या हैं? ये तीनों जो है फंजाई, प्लांटेई, एनिमिलिया, ये यूकैरियोटिक है। तो अगर आप ध्यान से देखो, अगर आप ध्यान से देखो, monera और इनके बीच में एक तरीके से कनेक्टिंग लिंक है। आप समझ पा रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? मैं ये कह रहा हूं कि मेरी बात सुनो, मान लो आप एनिमिलिया एक किंगडम है, एनिमिलिया किंगडम में मेरे पास काफी सारे ऑर्गेनिज्म है, इसी में एक ऑर्गेनिज्म है जो यूनिसेलुलर है, तो मैंने उसको उठाकर इसमें रख दिया। जैसे एग्जांपल देता हूं आपको, अमीबा जो था ना उसको पहले एनिमल किंगडम में रखा हुआ था क्योंकि एनिमल जैसे फीचर है, पर वो सिंगल सेल का होता है, तो उसको उठाकर मैंने किस में रख दिया, protista में। ऐसे ही एक एल्गी थी जिसका नाम था क्लमाइडोमोनास, रखना किसमें था, प्लांट किंगडम में, पर क्योंकि वो सिंगल सेल का है इसलिए किसमें रख दिया, protista में। इसलिए एनसीईआरटी लिखती है कि ये किंगडम वो है जिसकी बाउंड्रीज वेल डिफाइंड नहीं है, जिसकी क्या है, बाउंड्रीज नॉट वेल डिफाइंड, इसकी बाउंड्रीज ऐसी हैं जो वेल डिफाइंड नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो हम यहां पर बिल्कुल क्लियर हैं कि हैबिटाट वाटर है, यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स है, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल है, true sexual reproduction gametes form होगा और बाउंड्रीज वेल डिफाइंड नहीं है। क्लियर है? Well defined true sexual reproduction gametes form, zygote form और बाउंड्रीज वेल डिफाइंड क्यों नहीं है? क्योंकि कुछ साइंटिस्ट मानते हैं कि क्लमाइडोमोनास प्लांट किंगडम में होना चाहिए। मेरी बात सुनो, कुछ साइंटिस्ट मानते हैं कि क्लमाइडोमोनास जिसके पास फीचर प्लांट जैसे हैं, फीचर कैसे हैं, प्लांट लाइक है, प्लांट लाइक है, सिंगल सेल का होता है, ऐसा दिखता है, प्लांट लाइक फीचर है, उनके अनुसार वो प्लांट ही में होना चाहिए। पर क्योंकि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर protista में, पर हमने उसे किसमें रखा हुआ है, protista में। तो मैं यही चीज समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि protista जो है ना वो सिंगल सेल के सारे यूकैरियोटिक वहां रख दिए। उनमें से कुछ मेंबर ऐसे थे जो अर्लियर क्लासिफिकेशन में एनिमीलिया, प्लांटे या फंजाई में थे, पर उनको उठा के किसमें रख दिया गया, protista में। क्यों? क्योंकि protista में वो सारे आते हैं जो सिंगल सेल के यूकैरियोटिक हो, भले उसके फीचर प्लांट जैसे हो। इसलिए एनसीईआरटी कहती है यार इसकी बाउंड्रीज फिक्स नहीं है, कभी वहां मिलता है कभी यहां मिलता है इसका मेंबर। मेरी बात समझ में आ रही है? एक साइंटिस्ट के लिए जो, जो क्या है, जो एल्गी है, जैसे क्लमाइडोमोनास, एक साइंटिस्ट के लिए एल्गी है, दूसरे साइंटिस्ट के लिए वो क्या है, protista है। क्यों? क्योंकि वो सिंगल सेल का है। अब अगर हम फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन फॉलो करते हैं आर एच विटेकर की, तो क्लमाइडोमोनास protista में होना चाहिए। इतनी बात आ गई समझ? ठीक है, चलो आओ एनसीईआरटी देखते हैं। चलो तुम्हें क्वेश्चन कराते हैं। स्ट्रेप्टोकोकस क्या है? बैक्टीरिया है। अमीबा क्या है? यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक। क्या कॉमन है? न्यूक्लियोइड कॉमन है क्या? नहीं नहीं नहीं। सेल मेम्ब्रेन कॉमन हो सकती है। राइबोसोम एक में सेवेंटी एस होगा, एक में एटी एस, एटी एस इसमें होगा, सेवेंटी एस इसमें होगा। साइज ऑफ सेल इसका छोटा होगा, इसका बड़ा होगा। ठीक है, ये वाला आंसर आप बताओ। E coli and Euglena not have similarity.
सेल थ्योरी फॉलो करेंगे, यस दोनों सेल हैं। हैव राइबोसोम इन साइटोप्लाज्म, भले ही अलग अलग होगा, double stranded DNA. Absence of zygote in life cycle किसमें होगा? ई कोलाई में, क्योंकि ये बैक्टीरिया है। लेकिन अगर मैं युगलिना की बात करूं तो इसमें बन सकता है, ठीक है, बने ना बने, मैं युगलिना की जगह कोई और लिख देता हूं। मान लो मैंने लिख दिया डाइएटम लिख दिया, चलो चेंज कर देते हैं, तो उसमें होगा। मतलब पॉइंट ये है कि ये जो है ये यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर है, जैसे कि protista है, सही है, ठीक है सर, आ जाओ आगे चलते हैं। अब आओ एग्जाम्पल ऑफ protista. सबसे पहले है डाइएटम। मेरी बात सुनो, कुछ एग्जाम्पल याद कर लो। protista में डाइएटम आते हैं, गोनियोलेक्स नाम से एक एग्जाम्पल है, युगलिना है, स्लाइम माउल्ड है, अमीबा है, पैरामीशियम है, ट्राइपनोसोमा है, प्लाज्मोडियम। ये कुछ एग्जाम्पल है, याद करो पहले नाम इनके, तभी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, तभी हम आगे पढ़ पाएंगे। पहले ये नाम याद करो, पहले ये नाम याद करो, फिर हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ protista. पहले नाम याद करो, लेक्चर पॉज करके। ये कुछ एग्जाम्पल है protista के। किसके एग्जाम्पल्स हैं? protista के। चलिए आइए, आइए जल्दी से आइए, याद कर लो फिर चलते हैं। देखो protista में क्या आएगा, सिंगल सेल के यूकैरियोटिक सेल protista में है, बाउंड्रीज वेल डिफाइंड नहीं है, देख लो लिख रहा है। किसी के लिए वो फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट किसमें है? प्लांट में, जैसे कि क्लेमाइडोमोनास। दूसरे के लिए यहां है। In this book we include, हमने ये पांच ग्रुप रखे हैं, ये देख रहे हो, chrysophytes, dinoflagellate, euglenoid, slime mould और प्रोटोजोअन्स। इन पांच को हमने किसमें रखा? प्रोटोजोआ। प्राइमरली एक्वेटिक, कहां मिलते हैं? पानी में। लिंक बनाता है दूसरे किंगडम के साथ। बीइंग यूकैरियोटिक, सेल बॉडी क्या होगी? वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होगा, ये लिखा है। मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल होगी, फ्लैजिला हो सकता है, नहीं भी हो सकता, सीलिया भी हो सकता है, एसेक्सुअली और सेक्सुअली, और इसमें जाइगोट बनेगा, ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है, है ना। ये सारे फीचर हमने करें, बिल्कुल करें। आगे चलते हैं। अब हमने क्या किया, देखो यहां पर ये पांच एग्जाम्पल जो हैं इनको protista में दिया है, chrysophytes, dinoflagellate, euglenoid, slime mould और प्रोटोजोन्स, ये लिखा है, ठीक है। हमने क्या किया, इन पांचों को तीन ग्रुप में डिवाइड कर लिया। सबसे पहले हमने लिखा ऑटोट्रॉफिक प्रोटिस्ट, इसमें तीन ग्रुप आएंगे। पहला क्राइसोफाइट्स, दूसरा डाइनोफ्लैजिलेट्स, ये तीन ग्रुप आएंगे इसमें, और तीसरा मेरे पास क्या है बेटा, यूग्लिनोइड्स। ये तीनों प्रोटिस्ट क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। इन तीनों में मेरे पास क्लोरोफिल ए होगा और ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेंगे। क्लियर है? ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेंगे। क्लियर है कि नहीं? यहां तक समझ में आ रही है?
यहां तक क्लियर है? ठीक है। तो क्लोरोफिल ए होगा और ये क्या बनाएंगे, ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेंगे। अब आ जाते हैं हम सैप्रोफाइट में। सैप्रोफिटिक क्या होते हैं? सैप्रोफिटिक वो होते हैं, वो होते हैं जो डेड और डिकेइंग पे ग्रो करते हैं। किस पे ग्रो करते हैं? डेड और डिकेइंग पे। यहां पर आएंगे आपके स्लाइम माउल्ड्स, ये फंजाई जैसे फीचर रखते हैं। होलोजोइक या प्रीडेटर, प्रीडेटर मतलब निगल के खाने वाले या ऐसे करके, इसमें आते हैं आपके प्रोटोजोअन्स। तो हमने क्या किया बेटा, हमने क्या किया, जो protista था ना उसको तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया। एक ऑटोट्रॉफिक जो क्या करेंगे, H2O break करके ऑक्सीजन बनाएंगे, इसीलिए इनमें क्लोरोफिल होता है तीनों में। सैप्रोफिटिक का मतलब होता है जो किस पे ग्रो करते हैं, ग्रो ऑन डिकेइंग, मरी हुई चीजों पे ग्रो करते हैं। होलोजोइक निगल के खाने वाले जैसे प्रोटोजोन। डन है, डन है, डन है, डन है, परफेक्ट, आ रहा समझ? सही है सर, सही है। तो अब यहां से हम आगे जाएंगे और सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्राइसोफाइट्स को। किसको पढ़ेंगे? क्राइसोफाइट्स को। क्राइसोफाइट्स क्या होते हैं जरा समझो। क्राइसोफाइट्स क्या होते हैं? क्राइसोफाइट्स बेटा वो protista है, वो protista है जो बेसिकली जिनमें फ्लैजिला नहीं होता, सिंगल सेल के होते हैं मतलब, और, और फोटोसिंथेटिक होते हैं। क्राइसोफाइट्स में दो ग्रुप आते हैं, एक आ जाते हैं डाई एटम्स। डाई एटम्स का मतलब अभी समझना, मतलब ये, ये दिखने में ऐसे दो हिस्से में होते हैं, इसलिए इसको डाई एटम कहते हैं। उसके अलावा डेस्मिड्स आते हैं जिनकी डिटेल हम नहीं पढ़ते ज्यादा, इन्हें गोल्डन एल्गी कहते हैं। तो पहला ग्रुप जो है protista का वो क्राइसोफाइट्स है, ठीक है। तो दो तरह के क्राइसोफाइट्स हो गए, एक हो गया डाई एटम, डाई एटम शब्द का मीनिंग बता दिया, और दूसरे आ गए डेस्मिड्स। अब मैं आपको जो बात बोलूंगा सुनना ध्यान से। तीन ग्रुप जो मैंने ये लिखे हैं, ये तीन, इन तीनों में सबसे पहले मैं इनका हैबिटाट कंपेयर करूंगा, ये कहां मिलते हैं, फिर मैं इनके सेल के स्ट्रक्चर को बताऊंगा, फिर मैं इनके न्यूट्रिशन के बारे में बात करूंगा, फिर कुछ अदर डिटेल बताऊंगा, रिप्रोडक्शन और अदर डिटेल। आ रही है समझ? बोलो, आ रही है समझ? ठीक है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं हैबिटाट की। सबसे पहले बात कर रहे हैं हैबिटाट की, ध्यान से सुनेंगे। हैबिटाट मेरे पास फ्रेश वाटर और मेरीन। क्लियर है? फ्रेश वाटर और मेरीन ये होता है, ठीक है। फिर आ जाते हैं स्ट्रक्चर की, मतलब ये फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं, मेरीन में मिलते हैं। अब देखो स्ट्रक्चर कैसा है। मैंने बोला है कि मेनली हम इसको पढ़ेंगे डायटम्स को, ध्यान से सुनना। अब देखो मान लो मैंने ये बना दी सेल मेम्ब्रेन, ये बना दी सेल मेम्ब्रेन। अब मैंने क्या किया, ये बनाई है सेल वॉल, ध्यान से देख बेटा, ये बनाई है मैंने सेल वॉल। सेल वॉल जो है इस तरीके की है। सेल वॉल जो है जैसे दो ओवरलैपिंग सोप केस होते हैं, आपने कभी देखा है? हाँ, सोप को रखने के लिए केस होता है, वो ओवरलैपिंग ऐसे होता है, उसमें साबुन रखते हैं, सोप रखते हैं। तो ये सेल वॉल है। तो अगर आप ध्यान से देखो ये इसकी सेल वॉल है। सेल वॉल जो है उसमें सेलुलोज है और साथ में सिलिका है। सिलिका क्या होता है आपको नहीं पता, जो आपके आसपास मिट्टी है ना वो केमिकली सिलिका होती है, और सिलिका ऐसी चीज है जो डिस्ट्रॉय नहीं होती, इनडिस्ट्रक्टिबल होती है। डिस्ट्रॉय क्यों नहीं होती भाई? क्योंकि कोई एंजाइम नहीं है जो इसे डिस्ट्रॉय कर दे। देखो मान लो ये सेल वॉल सेलुलोज की है, इसमें इस तरीके से सिलिका लगा होता है, ऐसे सिलिका लगा हुआ है, ऐसे सिलिका लगा हुआ है इसमें, ये चीज समझ में आ रही है, सिलिका लगा हुआ है, क्लियर है। और, और कैसे है cell wall? Overlapping soap case जैसी है। तो सेल वॉल कैसी है? ओवरलैपिंग सोप केस जैसी है। और क्या है? इनडिस्ट्रक्टिबल है। इनडिस्ट्रक्टिबल मतलब डाइजेस्ट ही नहीं हो सकती। उसके बाद इसमें क्या फ्लैजिला, देखो हम चार पॉइंट्स पे बात करेंगे स्ट्रक्चर में। पहला सेल वॉल पे, दूसरा फ्लैजिला, क्या इनमें फ्लैजिला है? एब्सेंट होता है, पर ये फ्लोट करते हैं पानी में, फ्लोट करते हैं पानी में पैसिवली। इसका क्या मतलब हुआ भाई? इनमें फ्लैजिला नहीं है, फ्लैजिला नहीं है तो ये खुद से नहीं जाते, पानी इसको लेकर जाता है। फ्लोट पैसिवली, पैसिवली किसमें? वाटर में, वाटर करंट में ये पैसिवली फ्लोट करते हैं। वाटर करंट में क्या करते हैं? ये पैसिवली फ्लोट करते हैं, इसलिए इनको क्या कहते हैं? प्लैंकटॉन। क्या बोलेंगे इन्हें? प्लैंकटॉन बोलेंगे। तो फ्लैजिला हमारे पास एब्सेंट होता है, ये फ्लोट करते हैं पैसिवली इन वाटर करंट, और इन्हें हम क्या बोलते हैं? प्लैंकटॉन। प्लैंकटॉन मतलब पानी में ये फ्लोट करते हैं बिना फ्लैजिला के। तो मैं क्या बोल रहा हूं, क्राइसोफाइट्स, डाइनोफ्लैजिलेट, यूग्लिनॉइड्स में तीन चीजें आपने पढ़नी है। पहला हैबिटाट, दूसरा स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर में सेल वॉल पता होनी चाहिए किसकी है, सिलिका की, इनडिस्ट्रक्टिबल, ठीक है। और फिर बात करते हैं पिगमेंट। अगर पिगमेंट की बात करोगे तो क्लोरोफिल ए होता है इनमें, ठीक है। और अगर स्टोरेज करोगे तो इनमें खास तरह का स्टार्च होता है, उसे क्राइसोलेमिनेरिन कहते हैं। सर ये दोनों करने हैं, ये चाहो तो छोड़ सकते हो आप, सिर्फ ये याद करो क्लोरोफिल है इस, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा ये ऑक्सीजन बनाते हैं। अच्छा, क्या ये आंख से दिखते हैं? माइक्रोस्कोपिक होते हैं क्राइसोफाइट्स या डायटम्स। तो आपने देखा ये फ्रेश वाटर मेरीन दोनों में मिलते हैं। सेल वॉल इनकी डिस्ट्रॉय नहीं होती सिलिका की वजह से, फ्लैजिला होता नहीं, पैसिवली फ्लोट करते हैं पानी के करंट पे। पैसिवली मतलब भाई देखो, अगर किसी चीज पे फ्लैजिला है तो फ्लैजिला सेल को अपनी मर्जी से ले जाएगा, अगर फ्लैजिला नहीं है तो पानी जिधर ले जाएगा उधर जाना पड़ेगा। आ रही बात समझ? सही है सर, आगे आ जाओ। अब बात करते हैं न्यूट्रिशन की। तो न्यूट्रिशन इनमें ऑक्सीजन बनाने वाला फोटोसिंथेसिस है, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस, ठीक है। रिप्रोडक्शन, भाई रिप्रोडक्शन इनमें बाइनरी फिजन हो जाता है, जैसे नॉर्मल बैक्टीरिया में होता है वैसा होता है, पर ये बाइनरी फिजन में प्रॉपर माइटोसिस हो रही होगी। क्लियर है? सही है। अब कुछ एक्स्ट्रा डिटेल सुनो, ध्यान से सुनेंगे इनकी, ध्यान सुनेंगे। मान लो ये ये डाइएटम है, ये डाइएटम, ये देखो इसकी सिलिका की सेल वॉल है। अब ये डिस्ट्रॉय नहीं हुई, ये मर के यहां पानी के बॉटम में ये इकट्ठे हो जाते हैं ऐसे नीचे, ये मरने के बाद सेल नीचे इकट्ठा हो जाता है। तो सबसे पहला पॉइंट आपने ये रखना है कि सिंस जो सेल वॉल है वो क्या है, इनडिस्ट्रक्टिबल है। कैसी है? इनडिस्ट्रक्टिबल है। तो क्या होगा, ये एक्यूमुलेट हो जाएगी किसमें, एक्यूमुलेट एट बॉटम, बॉटम पर एक्यूमुलेट हो जाएगी, इकट्ठा हो जाएगा, यहां यहां पर ये इकट्ठा हो जाएगी। और मरने के बाद मतलब क्या एक्यूमुलेट हो जाएगा, डेड सेल इकट्ठा हो जाएगा। और एक तरीके से देखो मेरी बात सुनो, मैं आपसे कहता हूं कि डाई एटम्स जो होते हैं ना, जैसे कंकड़ होता है ना, पत्थर के छोटे छोटे टुकड़े, वैसे हैं वो जो आंख से नहीं दिखते। अब क्या है, ये मरकर नीचे इकट्ठे होते चले जाते हैं, लाखों सालों में एक तरीके से ये मिट्टी बना देते हैं, क्योंकि ये है तो सिलिका ही ना। तो ये क्या बना देते हैं, ये बना देते हैं form diatomaceous earth, diatomaceous earth बना देते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? डाइएटोमेशियस अर्थ बना देते हैं। दूसरा सुनो, दूसरा क्या है, एनसीईआरटी लिखती है बीइंग ग्रीटी। ग्रीटी का क्या मतलब होता है? ग्रीटी होता है रफ, खुरदरा। खुरदरे होने की वजह से इनको यूज करते हैं पॉलिशिंग में। कुछ बच्चों को पता होगा ये बात, खुरदरी चीज से चमकाते हो तुम स्क्रब लगा के, ऐसे ही gritty use in polishing. Syrup making, syrup making में और ऑयल एक्सट्रैक्शन में किसी आ, मतलब इनमें से ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है इनमें से, ठीक है। तीसरी चीज क्या है, क्योंकि ये फोटोसिंथेसिस करते हैं, कौन सी ऑक्सीजन बनाने वाली, ये ओशियन में चीफ प्रोड्यूसर है। चीफ का मतलब होता है खाना बनाने वाले, क्योंकि इनको खाते हैं कुछ organism. Chief producer in oceans, क्लियर है? तो क्या क्या याद रखना है? क्राइसोफाइट्स फ्रेश वाटर मैरीन दोनों है। अगला ग्रुप पढ़ोगे वो मैरीन है, उसके अगले वाला फ्रेश वाटर, अगला वाला कौन? डाइनोफ्लैजिलेट। क्लियर है? सही है। पिगमेंट कौन से होते हैं? क्लोरोफिल ए, उसके अलावा एक ब्राउन पिगमेंट भी होता, नहीं करना, ठीक है। और फिर सेल के बारे में बता दिया, सिली मतलब सेल जो है सेल वॉल में सिलिका लगा होता है और वो इनडिस्ट्रक्टिबल है, मरने के बाद इकट्ठे होते चले जाते हैं या बॉटम पे ये इकट्ठे होकर मिट्टी बना देंगे, डायोटोमिशियस अर्थ बोलेंगे, ठीक है कि नहीं? क्लियर है। और वो सेल वॉल कैसी है? सोप केस जैसी, जैसे मान लो इसमें दो ग्रुप आ जाएंगे, डाइएटम और गोल्डन एल्गी डेस्मेट्स कहते हैं। फ्रेश वाटर में, मैरीन में, माइक्रोस्कोपिक है, पैसिवली फ्लोट करते हैं, प्लैंकटॉन कहते हैं। सेल वॉल क्या है? थिन ओवरलैपिंग सोप केस जैसी है, एम्बेडेड विद सिलिका लगा हुआ है जो इसको इनडिस्ट्रक्टिबल बनाता है। लेफ्ट बिहाइंड मरने के बाद डिपॉजिट इन देयर हैबिटेट, इकट्ठे होते जाते हैं, क्या बोलते हैं? डायटोमेशियस अर्थ। इनको यूज करते हैं पॉलिशिंग, फिल्ट्रेशन, ऑयल सिरप। और चीफ प्रोड्यूसर है ओशियन। 2017 में शायद नीट में आया था ये, 2017 या 18 में। अब बात करते हैं डाइनोफ्लैजिलेट की, ध्यान से सुनना। पिछले वाला क्या था सर? फ्रेश वाटर और मैरीन। ये कहां मिलते हैं? ये मिलते हैं मैरीन में। अब आ जाओ इसके स्ट्रक्चर की, ध्यान से सुनना। मैंने ये डाइनोफ्लैजिलेट की ये बना दी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब ध्यान से देखना, इस पर मेरे पास ये सेलुलोज की ऐसे सेल वॉल होती है जो ऐसे स्टिफ प्लेट्स हो। स्टिफ क्या होता है? हार्ड प्लेट्स होती है इस पे। ये सेल वॉल क्या है? बनी है सेलुलोज की ऐसे, तो ये स्टिफ प्लेट्स होती हैं ऐसे। ये क्या है? स्टिफ प्लेट्स है, ठीक है। तो आपको क्या क्या पॉइंट याद रखना, सुनो। सबसे पहले सेल वॉल, सेल वॉल पीछे वाले में क्या थी? सिलिका, इसमें सेलुलोज की, और कैसी है? स्टिफ। स्टिफ मतलब हार्ड प्लेट्स हैं। ये जो बना रखी है ना मैंने, ये सेलुलोज की हार्ड प्लेट्स हैं, ठीक है। दूसरा, जहां पर जैसे मान लो, मेरी बात सुनना, मान लो ये बीच में यहां नहीं है सेल वॉल, देखो ये वाली जगह पे, तो इसे कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव। देखो इसे कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल, इसे ट्रांसवर्स कहते हैं। ऐसी लाइन को क्या बोलते हैं? ट्रांसवर्स। इसे कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल। तो जहां पर सेल वॉल नहीं है, इस, इसे जगह को कहेंगे लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव। पिछले वाले में फ्लैजिला था नहीं, और इस वाले को क्या बोलेंगे? Transverse groove. अब जरा मेरी बात ध्यान से सुनना, दो फ्लैजिला होते हैं, एक यहां होता है और एक यहां। तो मेरे पास कितने फ्लैजिला हो गए? टोटल दो फ्लैजिला है, ठीक है। एक है हमारे पास ट्रांसवर्स फ्लैजिला और एक है हमारे पास लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजिला, दो फ्लैजिला, ठीक है। एक है हमारे पास ट्रांसवर्स फ्लैजिला और एक है हमारे पास लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजिला। यहां तक समझ में आ रही है? दो तरह के फ्लैजिला हैं, दो तरह के फ्लैजिला हैं। एक हमारे पास ट्रांसवर्स फ्लैजिला है, दूसरा हमारे पास लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजिला है, ठीक है। ये चीज समझ में आ रही है? अल दो फ्लैजिला, पिछले वाले में फ्लैजिला नहीं था। अब आ जाते हैं उसके पिगमेंट पे। सेल वॉल के बाद हम बात करते हैं पिगमेंट की। बेटा पिगमेंट में इसमें क्लोरोफिल ए होगा क्योंकि ये भी ऑक्सीजन बनाते हैं, पर इसमें क्या होता है, एक रेड पिगमेंट होता है, उसे फाइकोइरिथ्रिन कहते हैं। वो कैसा होता है? रेड। अदर इनमें येलो, ब्राउन, ऑरेंज ये कलर भी होते हैं इनमें, मतलब और भी पिगमेंट होते हैं, पर जो रेड कलर होता है वो इसकी वजह से होता है। फाइको का मतलब होता है एल्गी, इरिथ्रिन मतलब रेड। और सुनो ध्यान से, और सुनो, ये पिगमेंट हो गया, ठीक है। स्टोरेज करना चाहो तो कर लो, स्टोरेज में स्टार्च आएगा। तो जैसे आप पीछे से कंपेयर करोगे ना पिछले वाले से, तो आपको ये समझ में आएगा डाइनोफ्लैजिलेट कैसे दिखते हैं। अब डाइनोफ्लैजिलेट में डिवीजन, इसमें भी बाइनरी फिजन होगी, क्योंकि हमने अगर न्यूट्रिशन की बात करते हैं, देखो अगर हम न्यूट्रिशन की बात करते हैं तो क्योंकि मैंने क्लोरोफिल ए लिखा है तो कौन सा होगा? ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। ऐसा फोटोसिंथेसिस जो ऑक्सीजेनिक है, ऑक्सीजन बनाने वाला। रिप्रोडक्शन में बाइनरी फिजन लिख सकते हो, एक सेल डिवाइड करके बाइनरी फिजन करता है, पर ये मल्टीप्लाई इतनी फास्ट करते हैं, सुनो ध्यान से, मल्टीप्लाई फास्ट करते हैं उसकी वजह से देखो मान लो ये मेरे पास एक ओशियन है, ठीक है, यहां पर एक रेड कलर का डाइनोफ्लैजिलेट है, वो इतनी तेजी से डिवाइड किया कि सब जगह रेड हो गया, इसे हम कहते हैं रेड टाइड। क्या बोलते हैं? Red tide. तो रेड टाइड क्या है? फास्ट मल्टीप्लाई करने वाला डाइनोफ्लैजिलेट। तो आपको क्या-क्या डिटेल और याद रखनी है। पहला, सबसे पहली बात, इनमें से कुछ, कुछ टॉक्सिन्स प्रोड्यूस करते हैं, सम प्रोड्यूस टॉक्सिन्स, जो क्या करेंगे, फिश की डेथ करवाएंगे, lead to mortality of fish. Fish की क्या कराते हैं, डेथ करा देते हैं, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। तो कुछ टॉक्सिन्स बनाते हैं जिसकी वजह से फिश की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। फिश की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। कुछ हमारे पास क्या बनाते हैं, टॉक्सिन्स बनाते हैं जिसकी वजह से फिश की डेथ हो जाती है, ठीक है, है ना, फिश की डेथ हो जाएगी। उसके बाद क्या है बेटा, उसके बाद क्या है कि हमारे पास ये रेड कलर के होते हैं, रेड कलर के डाइनोफ्लैजिलेट अगर हमारे पास फास्ट मल्टीप्लाई करते हैं तो उसकी वजह से ओशियन रेड दिखता है, उसे रेड टाइड कहते हैं, ये लिखा हुआ। क्लियर है? और भी कलर होते हैं, हाँ और भी कलर होते हैं, यहां तक समझ में आ रहा है, ठीक है। तो डाइनोफ्लैजिलेट और इसमें अगर आप कंपेयर करोगे, पिछले वाले का हैबिटाट फ्रेश वाटर और मैरीन था, इसमें सिर्फ मैरीन है। इसमें अगर आप देखो दो फ्लैजिला, पिछले वाले में फ्लैजिला नहीं था, उसे प्लैंकटॉन कहते थे। क्या ये प्लैंकटॉन है? नहीं, ठीक है। उसके बाद क्या है, इसमें अलग अलग कलर होते हैं, मतलब पिगमेंट होंगे, पर क्लोरोफिल ए जो ग्रीन है वो तो होगा ही। अगर ग्रीन है तो वो ऑक्सीजन बनाने वाली फोटोसिंथेसिस करेगा। ये डायग्राम दे रखा है एनसीईआरटी ने डाइनोफ्लैजिलेट का, जहां पर ये सेल वॉल नहीं है ना, इसे ग्रूव कह रहे हैं। देख रहे हो एक ग्रूव है ना, एक फ्लैजिला ये रहा और एक और होगा ऐसे, दो फ्लैजिला है, ठीक है। तो these organism are mostly marine and photosynthetic. Yellow दिखेगा, ग्रीन, ब्राउन, ब्लू, ठीक है। मेन पिगमेंट ग्रीन होगा, है ना, मतलब मेन पिगमेंट ग्रीन है, अगर ये वाले होंगे ज्यादा तो ये कलर दिखेगा। सेल वॉल में क्या है, स्टिफ सेलुलोज की प्लेट, कहां पर, आउटर सरफेस पे। Most of the have two flagella, एक लॉन्गिट्यूडनल दूसरा ट्रांसवर्स, और वो कहां है, फरो। फरो क्या है बेटा, ये जगह, ये जगह ना, ये ग्रूव या फरो, ये जगह पर फ्लैजिला प्रेजेंट है। उसके बाद क्या है, एक रेड डाइनोफ्लैजिलेट है गोनियोलेक्स, मैंने एग्जांपल में लिखवाया था ना गोनियोलेक्स, वो तेजी से मल्टीप्लाई करता है बाइनरी फिशन से, उसकी वजह से appear, sea appear red, red tide कहते हैं। कुछ टॉक्सिन ये बनाते हैं जो मैरीन एनिमल्स जैसे कि फिश की किलिंग करते हैं। तो ये जो हमने यहां पर लिखा था ना, याद देख करो, अभी एग्जांपल्स लिखवाए थे यहां पर, तो गोनियोलेक्स जो है मेरे पास, गोनियोलेक्स है वो इसका एग्जाम्पल है, किसका, डाइनोफ्लैजिलेट का, ठीक है। डाइनोफ्लैजिलेट का जो एग्जाम्पल है हमने यहां पर लिखवाया आपको, है कि नहीं बताओ, ये रहा, ठीक है सर। अब आगे चलते हैं, अब बात करते हैं तीसरे ग्रुप की जो फोटोसिंथेटिक ग्रुप है तीसरा, दैट इज यूग्लिनोइड्स। अब मैंने कहा था पहला ग्रुप फ्रेश वाटर मैरीन है, डाइनोफ्लैजिलेट मैरीन है, ये फ्रेश वाटर होते हैं। ये कहां मिलते हैं, फ्रेश वाटर मिलते हैं। अब देखो यूग्लिना का स्ट्रक्चर क्या है, यूग्लिनॉइड का, ये इनकी सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है, इनके बाहर सेल वॉल नहीं होती, ये एक फ्लेक्सिबल कवर होता है जिसकी वजह से उसको पेलिकल कहते हैं, ये सेल वॉल नहीं है। तो मेरे पास ये जो है ये पेलिकल है। पेलिकल क्या है, एक प्रोटीन का कवर है। क्या है, प्रोटीन का कवर, जिससे क्या है, जो फ्लेक्सिबल है, इसकी मदद से ये चलता है यूग्लिना, ठीक है, ये हेल्प कर सकता है मोटिलिटी में। तो पहली चीज क्या हो गई, यूग्लिना, यूग्लिनॉइड्स में सेल वॉल नहीं होती। क्या एब्सेंट है, सेल वॉल एब्सेंट है। पिछले वाले में सेल वॉल थी, हाँ, डाइनोफ्लैजिलेट में थी, क्या डाइएटम में थी, हाँ थी, इसमें सेल वॉल नहीं है। उसके बाद इसमें दो फ्लैजिला, एक बड़ा एक छोटा, तो फ्लैजिला कितने हैं, दो।
मेरी बात सुनो ध्यान से, किसी सेल में साइड में फ्लैजिला लेटरल होता है, अगर फ्लैजिला ऊपर लगा हो तो एपिकल होता है। यहां कैसा है? एपिकल, एपिकल है, और एक छोटा और एक बड़ा है, अनइक्वल है। अनइक्वल में क्या होगा? एक छोटा है और बड़ा है। कितने फ्लैजिला है? दो, सही है। इसके अलावा, इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं अंदर प्लास्टिड होगा, यहां प्लास्टिड होता है। क्या होता है? प्लास्टिड। प्लास्टिड मतलब जैसे क्लोरोप्लास्ट, प्लास्टिड्स होते हैं। तो मेरे पास पिगमेंट कौन से होंगे भाई? पिगमेंट इसमें एनसीईआरटी लिखती है like higher plant, higher plant जैसे पिगमेंट होते हैं, जैसे कि क्लोरोफिल ए होता है और क्लोरोफिल बी भी होता है, लाइक हायर प्लांट। अब मैं इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं बेटा, सुनना ध्यान से, ये स्ट्रक्चर के लिए था। अगर आप न्यूट्रिशन की बात करो तो ये क्या करते हैं, ये ऑक्सीजन बनाने वाली फोटोसिंथेसिस करते हैं, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस करते हैं, मतलब ये भी ऑक्सीजन बनाते हैं। पर ये कब करते हैं? व्हेन लाइट प्रेजेंट। जब लाइट प्रेजेंट है तब ऐसा काम करते हैं, और जब लाइट एब्सेंट है तो ये प्रीडेटर हो जाते हैं। जब लाइट एब्सेंट है तो ये क्या हो जाते हैं? प्रीडेटर हो जाते हैं, प्रीडेटर हो जाते हैं। इसे हम कहते हैं मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। मिक्सो मतलब भाई तुम क्या कर लो, तुम वेजिटेरियन भी हो नॉन वेजिटेरियन दोनों खा रहे हो, जरूरत जैसे मान लो अभी खाना है वेजिटेरियन हो गए, नहीं है खाना तो नॉन वेजिटेरियन हो गए, है ना, ठीक है, सही है। तो इनका भी यही है, फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं जब लाइट है, लाइट नहीं है तो प्रीडेटर हो गए छोटे ऑर्गेनिज्म के, प्रीडेटर और बहुत छोटे ऑर्गेनिज्म जो होते हैं ना उनके प्रीडेटर हो गए, तो हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन हो गया। तो दोनों हो गया ना, ऑटोट्रॉफिक भी हेट्रोट्रॉफिक भी। इसीलिए इनको कई बार लिंक बोलते हैं प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम के बीच में। इसीलिए सो दे आर लिंक किसके बीच में? Between plant and animal kingdom. Plant and animal kingdom के बीच में इन्हें लिंक बोलते हैं। प्लांट और एनिमल किंगडम के बीच में इनको क्या बोलते हैं बेटा? लिंक बोला जाता है, कनेक्टिंग लिंक। क्लियर है? सही है, यहां तक समझ में आ रही है? बताओ जल्दी से। सही है सर। अब हम बात करते हैं रिप्रोडक्शन की। रिप्रोडक्शन इनमें बेटा अगर आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा था ऐसे डिवीजन होता है, longitudinal binary fission, longitudinal binary fission. Some extra detail, कुछ एक्स्ट्रा डिटेल बता देता हूं। सबसे पहले ये फ्रेश वाटर में होते हैं, तो इनमें एक कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल भी मिलता है। क्या मिलता है? कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल, ये याद रखना। कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल क्या करता है? इसमें एक्स्ट्रा पानी और वो चीज रिमूव करने के लिए। तो अगर आप इनकी डिटेल एनसीईआरटी से देखोगे तो आप देख पाओगे कि मेनली फ्रेश वाटर में, जैसा हमने बोला, और वो भी रुका हुआ तालाब का पानी, सेल वॉल नहीं होती, इनमें प्रोटीन का कवर होता है, उसे पेलिकल कहते हैं, जिससे बॉडी इनकी फ्लेक्सिबल होती है। दो फ्लैजिला होता है, एक छोटा और एक बड़ा, ठीक है। और फोटोसिंथेसिस प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, है ना, सही है, और नहीं तो ये प्रीडेटर हो जाते हैं, क्लियर है। इनमें pigments identical to present in higher plants, example euglena. देख रहे हो, सारी चीज हमने कवर करी है। तो अब आपको क्या करना है बेटा, ये तीनों ग्रुप हमने पढ़ लिए, तो आप क्या करो, खुद से एक बार खुद से करना है इसे, इनके हैबिटाट को कंपेयर करो, फिर इनकी सेल वॉल कंपेयर करो, फ्लैजिला कंपेयर करो और पिगमेंट कंपेयर कर लो, कंपेयर करना है। फिर न्यूट्रिशन देख लो और वो स्पेशल पॉइंट जो है वो सारे लिख दो। अगर आप ये कंपेयर करके लिखोगे, जैसे इसमें क्या लिखोगे, फ्रेश वाटर एंड मैरीन, इसमें क्या लिखोगे मैरीन, इसमें क्या लिखोगे फ्रेश वाटर, और उसमें भी रुका हुआ पानी। मेरी बात समझ में आ रही है? ये खुद बनाना है आपने, ये खुद बनाना है। अगर आप तीनों को कंपेयर याद रखोगे तो 100% याद रहने वाला, एक एक लाइन याद रहेगी एनसीईआरटी की। आया समझ? एक एक लाइन याद रहेगी। तो क्राइसोफाइट, डाइनोफ्लैजिलेट, यूग्लिनॉइड्स, ये आपने करना है, क्लियर है? ये आपने करना है, ठीक है। कर लोगे इसको, खुद से बनाओगे अपने नोट्स? हाँ सर बनाएंगे। अब आओ एक बार, मैंने जब क्लासिफिकेशन अभी आपको पढ़ाई तो मैंने कहा, मैंने कहा कि protista में तीन ग्रुप में डिवाइड करेंगे, ऐसे प्रोटिस्ट जो फोटोसिंथेटिक हैं, फिर मेरे पास सैप्रोफिटिक आएंगे, और फिर मेरे पास वो आएंगे जो निगल के खाएंगे किसी और को, होलोजोइक बोलेंगे। सही है सब। अब आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अब आते हैं सैप्रोफिटिक टाइप के। मैं आपसे पूछता हूं स्लाइम माउल्ड, स्लाइम का क्या मतलब है? चिपचिपासा। जैसे आपने देखा है ना कि कोई खाने की चीज खराब हो जाती है, थोड़ी चिपचिपी सी हो जाती है, सोन पापड़ी याद करो, गंदी सी चिपचिपी, या कोई और चीज। सर सोन पापड़ी कैसे ऐसी याद आ गई, सुन ले ध्यान से। कोई भी खाने की चीज जब पड़ी रहती है हवा में, थोड़ी चिपचिपी सी हो जाती है, उसको डाइजेशन कर रहा होता है कौन? स्लाइम माउल्ड। तो ये जो हैबिटाट है ना इसका, ये क्या है बेटा? ऑन डिकेइंग। डिकेइंग का मतलब है खराब होती हुई, twig, decaying twig and plant, twig and plant, decaying twig and plant, ठीक है। अब आ जाओ स्ट्रक्चर।
ठीक है, स्ट्रक्चर में क्या है बेटा, सबसे पहले इनमें क्या होता है, ये ऐसे दिखते हैं, देख बेटा ध्यान सुन, ये ऐसे दिखते हैं, कुछ इस तरीके के दिखते हैं। अब क्या इसमें सेल वॉल दिख रही है आपको? नहीं, सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। तो इनमें क्या होता है, सेल वॉल एब्सेंट है, सेल वॉल एब्सेंट है, ठीक है, और बहुत सारे न्यूक्लियस होते हैं एक ही उसमें, ऐसे, मतलब एक ही सेल में बहुत सारे न्यूक्लियस होते हैं। मतलब क्या हुआ, काफी सारे सेल्स ने इकट्ठा होकर एक बड़ा सा स्ट्रक्चर बना लिया। तो इसका मतलब क्या हुआ, दे फॉर्म एग्रीगेशन। एग्रीगेशन का मतलब ये हुआ, मान लो ये एक सेल था, ये एक सेल था, इन्होंने मिलके कॉमन स्ट्रक्चर बना लिया, तो they form aggregation, aggregation known as, known as plasmodium. उन्होंने एक एग्रीगेशन बनाई जिसको हमने नाम दे दिया प्लाज्मोडियम। क्या नाम दे दिया भाई? प्लाज्मोडियम का नाम दे दिया। समझ में आया कि नहीं? तो हमने लिखा है कि सेल वॉल नहीं होती, उन्होंने एक एग्रीगेशन, मतलब सेल्स ने मिलकर एक एग्रीगेशन बनाया जिसको हमने नाम दे दिया प्लाज्मोडियम। मतलब स्लाइम माउल्ड जो है ये है, ये स्ट्रक्चर जिसमें काफी सारे न्यूक्लियस है, सेल वॉल नहीं है। ये स्ट्रक्चर क्या करता है, जैसे कि मान लो ये लीफ है तुम्हारे पास, इस लीफ पर ये ग्रो करता करता बड़ा होता चला जाता है ऐसे, और ये चिपचिपा सा दिखता है आपको ऐसे, ये बड़ा होता चला जाएगा। तो बहुत सारे न्यूक्लियस के साथ ये जो स्ट्रक्चर बना है इसे प्लाज्मोडियम कहते हैं, ठीक है। अब हम क्या जानेंगे कि स्लाइम मोल्ड की लाइफ कैसी होती है। देखो स्लाइम मोल्ड क्या है बेटा, स्लाइम मोल्ड एक ऐसा protista है, है तो सिंगल सेल का, पर इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस है, ठीक है। चलो आओ देखते हैं, आगे देखते हैं, इधर देखो। अब इसकी लाइफ साइकिल की बात करते हैं। देखो मेरी बात सुनना, मान लो ये लीफ है, ये मरी हुई लीफ है, इस पर ये प्लाज्मोडियम ग्रो करेगा ऐसे, ये ग्रो करके पूरा का पूरा इस लीफ को कवर कर लेगा और खाने लगेगा। कैसे खाएगा? एंजाइम रिलीज करके। ये इस तरीके से बड़ा होता जाएगा, बड़ा होके ये सेवरल फीट लंबा हो सकता है। ये क्या है बेटा? ये मल्टी न्यूक्लिएटेड है, काफी सारे न्यूक्लियस हैं, इसमें सेल वॉल नहीं है, सेल वॉल एब्सेंट है, और ये ग्रो कर रहा है किस पे? ग्रो ऑन लीफ पे। और इसको कह क्या रहे हैं? प्लाज्मोडियम। ये कैसे ग्रो कर रहा है भाई? ये क्या करता है, ऐसे एंजाइम रिलीज करता है, चीज को तोड़ता है और खाने को एब्जॉर्ब करते करते बड़ा होता जाता है। अब एनसीईआरटी कहती है कि एक टाइम आएगा जब ये लीफ खत्म हो जाएगी, फूड फिनिश हो जाएगा। अगर खाना खत्म हो गया तो कौन सी कंडीशन आ गई सर? अनफेवरेबल आ गई। क्या आ गई? अनफेवरेबल कंडीशन आ गई। मेरी बात समझ में आ रही है? कौन सी कंडीशन आ गई? अनफेवरेबल कंडीशन आ गई। सही है सर।
जब अनफेवरेबल कंडीशन आ गई तो क्या हुआ, लीफ खत्म हो गई। अब क्या करेगा ये प्लाज्मोडियम, भाई खाना खत्म हो गया, ये बहुत बड़ा भी हो गया, तो अब ये क्या करता है बेटा, ये कन्वर्ट हो जाता है फ्रूटिंग बॉडी में। फ्रूटिंग बॉडी क्या होती है बताता हूं। प्लाज्मोडियम जो होता है ये, ये इस तरीके के स्ट्रक्चर्स बना लेता है ऐसे, इस तरीके के, इन्हें कहते हैं फ्रूटिंग बॉडी। इन्हें क्या बोलते हैं, fruiting body. Sir fruiting body मतलब इन पे फ्रूट लगेंगे, फ्रूट क्या है, स्पोर, और इनके टिप पर ऐसे क्या बनते हैं, स्पोर। ये क्या बने, स्पोर। तो प्लाज्मोडियम ने क्या किया, प्लाज्मोडियम ने जब खाना खत्म हो गया, प्लाज्मोडियम ने क्या बना दी बेटा, फॉर्म फ्रूटिंग बॉडी बना दी। फ्रूटिंग बॉडी क्यों बना दी मैं बताता हूं आपको। जैसे मान लो इस लीफ पर यह खा रहा था, लीफ पे पूरा इसने लीफ खा ली, खाना खत्म हो गया, अब लीफ वहां है नहीं, तो ये तो मर जाएगा कुछ टाइम के बाद। तो इसने एक स्ट्रक्चर बना दिया फ्रूटिंग बॉडी, उसमें से ये जो है टिप पर, टिप ऑफ फ्रूटिंग बॉडी पर स्पोर है, बॉडी पर क्या है, स्पोर प्रेजेंट है। क्या है, स्पोर प्रेजेंट है। ये देखो, ये हमारे पास क्या है, स्पोर्स है। ये हमारे पास क्या है, स्पोर्स है। और ये मेरे पास उसके बाहर ट्रू सेल वॉल होती है। तो आउटसाइड स्पोर हमारे पास क्या होगी, ट्रू सेल वॉल। ठीक है, आउटसाइड स्पोर मेरे पास क्या होगी, ट्रू सेल वॉल प्रेजेंट होगी। आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? मैंने क्या किया है, ध्यान सुनेंगे, मैंने क्या किया, प्लाज्मोडियम को ग्रो कर दिया। प्लाज्मोडियम जब ग्रो हो गया तो फूड फिनिश हो गया, अनफेवरेबल कंडीशन। अब ये जो प्लाज्मोडियम ग्रो हो गया, इसने कन्वर्ट करके फ्रूटिंग बॉडी बना ली। अब फ्रूटिंग बॉडी पर ये क्या बन गए हैं, स्पोर बन गए हैं। टिप ऑफ फ्रूटिंग बॉडी पे क्या प्रेजेंट है, स्पोर प्रेजेंट है। स्पोर के बाहर ट्रू सेल वॉल होती है और बाद में वो जाइगोट बनाता है और जाइगोट जो है वो ग्रो करता है ऐसे प्लाज्मोडियम में। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, मैं आपको ये कह रहा हूं कि ये प्लाज्मोडियम जो है ये ऐसे ग्रो कर गया, मैं ऐसा पूरा प्लाज्मोडियम, इसने लीफ खा ली, अनफेवरेबल कंडीशन में इसने फ्रूटिंग बॉडी बनाई, उसके ऊपर ये स्पोर बने, ये हवा से उड़ के जाएंगे, एयर करंट से ये उड़कर जाएंगे, हवा से ये डिस्पर्स होंगे स्पोर। ये स्पोर क्या एक तरह की लाइफ है, ये स्पोर क्या है, एक तरह की लाइफ है, और ये पड़े रहेंगे, मतलब ये सर्वाइव करेंगे ईयर्स तक, सर्वाइव फॉर ईयर। और जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आएगी ये कुछ गैमेट वैमेट बना के, जाइगोट बना के फिर प्लाज्मोडियम बना देंगे। तो आपको ये समझ में आएगा कि जब तक प्लाज्मोडियम ग्रो करता है ठीक है, बाद में वो फ्रूटिंग बॉडी बना के स्पोर बनाता है और नई जगह मूव करता है एयर से।
तो ये प्ला ये protista क्यों है? क्योंकि सिंगल सेल का है, आप देख सकते हो। इसके स्पोर में ट्रू सेल वॉल होती है, मतलब किसकी बनी होगी? सेलुलोज की। क्लियर है? तो ये प्लाज्मोडियम है। तो ये प्लाज्मोडियम का मतलब क्या हुआ सर? प्लाज्मोडियम तो हमने वो भी पढ़ा था जो मलेरिया करता नहीं। यहां पर प्लाज्मोडियम का मतलब है एक ऐसा स्ट्रक्चर जिसमें काफी सारे न्यूक्लियस हैं, ये प्लाज्मोडियम है। ठीक है, डन है, सही है सर। आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। Slime moulds are saprophytic protist. Slime moulds क्या है? ऐसा प्रोटिस्ट है जो सैप्रोफिटिक है। बॉडी मूव करेगी डिकेइंग ट्विग्स एंड लीफ पर, organic matter. Under suitable condition they form a aggregation called plasmodium. ठीक है, सुटेबल कंडीशन में ये प्लाज्मोडियम बनाएंगे, which may grow and spread over several feet. ठीक है, ये ग्रो करेंगे सेवरल फीट तक, सही है। During unfavourable condition the plasmodium differentiate and form the fruiting body bearing spore at tip. देख रहे हो, वो स्पोर बनाएगा और स्पोर में ट्रू वॉल है, और वो देख रहे हो एयर करंट से, देख रहे हो अनफेवरेबल में बना रहा है, है कि नहीं? आ गया समझ? सही है। तो हमने क्या देखा बेटा, हमने ये देखा, हमने ऐसे प्रोटिस्ट देखे जो फोटोसिंथेटिक थे, ऐसे प्रोटिस्ट देखे जो मरी हुई चीज पे ग्रो करेंगे। अब ये वो प्रोटिस्ट है, या तो ये फ्री लिविंग होते हैं, नहीं तो किसी पर पैरासाइट या मतलब पैथोजन टाइप से डिजीज करने वाले होते हैं। अब ये इन्हें हम नाम देते हैं प्रोटोजोआ। एक्चुअल में क्या था, प्रोटोजोआ पहले एनिमल किंगडम में रखा हुआ था, पर उसको हम protista में क्यों रखते हैं? क्योंकि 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 वो सिंगल सेल के हैं। तो बेसिक फीचर में अगर मैं बात करूं तो इसमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है, कोई दिक्कत नहीं है। पर इसमें क्या होता है बेटा, एनिमल लाइक फीचर होते हैं। एनिमल लाइक फीचर का मतलब क्या है? एनिमल लाइक फीचर क्या है बेटा प्रोटोजोआ में? फीचर बताओ, सोचो। पहला, इनमें सेल वॉल नहीं होती। सेल वॉल तो प्लाज्मोडियम में भी नहीं थी अभी जो पढ़ा हमने, पर वो सैप्रोफिटिक है, सेल वॉल एब्सेंट होती है। दूसरा, हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है, चीजों को निगल के खाने वाला टाइप का हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है। अब ये कहां मिलते हैं बेटा? ये हमारे पास फ्रेश वाटर में मिल सकते हैं, और कहां मिल सकते हैं? मैरीन हो सकते हैं, और कहां मिल सकते हैं? ये पैरासाइट हो सकते हैं किसी पर, कहीं भी ऐसे मिल सकते हैं। ठीक है, ये इनका वो है। तो मैं अगर आपसे कहूं कि प्रोटोजोआ क्या है, ये एनिमल के रिलेटिव है। किसके रिलेटिव है? एनिमल के, मतलब हमारे रिलेटिव है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ के कुछ एग्जाम्पल आपको याद करने, जैसे अमीबा हो गया। अब मैं आपको बताता हूं हम क्या करते हैं, प्रोटोजोआ की क्लासिफिकेशन करते हैं। क्या करते हैं? क्लासिफिकेशन करते हैं प्रोटोजोआ की।
और उसको चार ग्रुप में डिवाइड करते हैं। पहला, ऐसे प्रोटोजोआ जिसमें मूवमेंट के लिए कुछ भी मतलब सूडोपोडिया होता है, उसे अमीबॉइड कहते हैं। फिर आते हैं जिनमें फ्लैजिला होता है, उन्हें फ्लैजिलेट्स कहते हैं। जिनमें सीलिया होता है उन्हें सीलिएट्स कहते हैं, और जिनमें कुछ नहीं होता उन्हें स्पोरोजोवंस कहते हैं। मतलब क्या हुआ, प्रोटोजोआ एक ऐसा ग्रुप था जिनके अंदर ऑर्गेनिज्म सिंगल सेल के थे, ऑर्गेनिज्म में सेल वॉल नहीं थी, एनिमल सेल जैसे फीचर थे। तो ये जो प्रोटोजोआ है हमारे पास, ये जो प्रोटोजोआ है जो हमारे पास, सुनना ध्यान से, ये चार तरह की हैं। एक है अमीबॉइड, दूसरा है फ्लैजिलेट, तीसरा है सीलिएट्स और फोर्थ है स्पोरोजोअन्स। क्लियर है? बोलो। अब ये जो चार तरह के हैं ना, ये किसके बेस पर है कि इन पे चलने के लिए क्या है, मतलब किस आधार पे? On the basis of locomotory organ. Locomotory organ कौन सा है, लोकोमोटरी ऑर्गन कौन सा है, उसके आधार पे। ठीक है, जैसे सबसे पहले हमारे पास अमीबॉइड है। अमीबॉइड, तो अमीबॉइड में क्या होगा सुनना ध्यान से बेटा, इनमें सूडोपोडिया होता है। क्या होगा? सूडोपोडिया। ये फ्रेश वाटर में मिलते हैं। जैसे फ्रेश वाटर का एग्जांपल बताता हूं, अमीबॉइड एक ग्रुप है, उसमें फ्रेश वाटर वाले का एग्जांपल है अमीबा। और एक पैरासिटिक होते हैं, पैरासिटिक मतलब डिजीज करने वाले, उसका नाम है एंटअमीबा। एंट अमीबा, ये पैरासिटिक होते हैं। इनमें से कुछ मैरीन होते हैं, और मैरीन में क्या होता है बेटा, सिलिका प्रेजेंट होता है। मेरी बात सुनो ध्यान से, अमीबॉइड एक ऐसे प्रोटोजोआ हैं जिनमें चलने के लिए ऐसे सूडोपोडिया होगा। कुछ पैरासिटिक होते हैं जैसे एंटअमीबा, कुछ मैरीन होते हैं। मैरीन में हमारे पास सिलिका होता है। क्या होता है? सिलिका। ठीक है, इसका मतलब अमीबॉइड में क्या होगा? सूडोपोडिया। अब जरा ये देखो, हमने एक एग्जाम्पल बनाया सीलिएट्स में, इसको हमने पैरामीशियम बोला। पैरामीशियम में ऐसे सीलिया होता है। सेल वाले चैप्टर में बताया था सीलिया किसको मूव करता है? मीडियम को। यहां पर एक माउथ होता है, उसे गुलट कहते हैं। क्या बोलते हैं? गुलट, या इसको हम बोल सकते हैं इसका माउथ। अब सुनो क्या होगा, सीलिएट्स का एग्जाम्पल मेरे पास पैरामीशियम है, पैरामीशियम है, जिन पर क्या प्रेजेंट होता है? सीलिया प्रेजेंट है। सीलिया क्या करता है? एनसीईआरटी लिखती है कि सीलिया कर, क्या करता है, जैसे मान लो यहां आसपास पानी है, इस खाने को यहां पर मूव करता है गुलट में। तो सीलिया क्या करेगा? सीलिया क्या करेगा? सीलिया मूव करेगा, मूव फूड, ठीक है, किसके अंदर? इनसाइड गुलट।
किसके अंदर? इनसाइड गुलट। तो सीलिया मूव करेगा खाने को किसके अंदर? गुलट के अंदर, जिसे हम कहते हैं ये कैविटी है। तो इसे हमने क्या बोल दिया? सीलिएट बोल दिया। इसे हमने क्या बोल दिया? सीलिएट बोल दिया। सही है। तो इसे हमने क्या बोला कि ये गुलट के अंदर क्या करता है? मूव करता है। क्लियर है? मूव करता है। ध्यान से सुनेंगे। क्लियर है? तो आप ये समझो पैरामीशियम जो होता है उसमें सीलिया होते हैं। एनसीईआरटी लिखती है कि सीलिया ऐसे मूव करता है और इस खाने को पानी के साथ यहां गुलट में मूव करता है। गुलट क्या है? एक ऐसी कैविटी है जो माउथ की तरह काम करती है। किसमें? पैरामीशियम में। उसके अलावा एक दो डिटेल और बताता हूं। पैरामीशियम में दो न्यूक्लियस होते हैं, एक बड़ा होता है एक छोटा। छोटा न्यूक्लियस जो होता है वो रिप्रोडक्शन कंट्रोल करता है, बड़ा न्यूक्लियस वेजिटेटिव न्यूक्लियस कहते हैं, अदर एक्टिविटीज कंट्रोल करता है। ठीक है। अब कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं, है ना, उनमें से एक एग्जांपल है ट्राइपनोसोमा, जिनमें मेरे पास ऐसे फ्लैजिला होता है, इसलिए इनको क्या कहते हैं? फ्लैज। देखो इनमें सूडोपोडिया से चलेगा, इसमें सीलिया से सेल चलेगा, इसमें फ्लैजिला से चलेगा, ठीक है, इसलिए फ्लैजिलेट कहते हैं। और वो कॉज करता है स्लीपिंग सिकनेस, स्लीपिंग सिकनेस। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, फ्लैजिलेट दो तरह के होते हैं, एक तो फ्री लिविंग होते हैं और उसके बाद पैथोजेनिक होते हैं, मतलब डिजीज करने वाले। यहां तक समझ में आ रही है? अब मेरी बात सुनो, स्पोरोजोन्स क्या होते हैं? जो स्पोर बनाते हैं। जैसे आपने क्या पढ़ा है, एक वर्ड पढ़ा है प्लाज्मोडियम, पीछे पढ़ा था। तो प्लाज्मोडियम वहां पर क्या है, एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसमें बहुत सारे न्यूक्लियस होते हैं। स्पोरोजोन्स में क्या होता है, स्पोरोजोन्स में क्या आता है, कोई लोकोमोटरी ऑर्गन होता ही नहीं है, मतलब उनमें चलने के लिए कुछ नहीं होता, तो फिर चलते कैसे हैं? ये पैरासिटिक होते हैं। ये कैसे होते हैं? पैरासिटिक होते हैं। इसका एग्जाम्पल है प्लाज्मोडियम जीनस। देखो जो पीछे हमने पढ़ा वो प्लाज्मोडियम स्ट्रक्चर था, स्ट्रक्चर समझ में आता है, बहुत सारे न्यूक्लियस थे। ये जीनस है जो क्या करता है, कॉज मलेरिया। क्या करेगा? मलेरिया करेगा। तो हमने आपको यह समझाया कि प्रोटोजोआ एनिमल के रिश्तेदार हैं, उनमें सेल वॉल नहीं होती, हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है, कोई पिगमेंट प्रेजेंट नहीं होता, निगल के खाते हैं या किसी को डिजीज करते हैं, फ्रेश वाटर, मैरीन या किसी के ऊपर मिलते हैं। चलने को लेके तीन ग्रुप है, अमीब, चार ग्रुप है। अमीबॉइड जिनमें सूडोपोडिया होता है, अमीबॉइड, सीलिएट जिसमें सीलिया होता है, फ्लैजिलेट मतलब फ्लैजिला होता है, और स्पोरोजोन मतलब कोई लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं होते। ठीक है, क्लियर है। प्लाज्मोडियम इसका एग्जाम्पल है, ठीक है, प्लाज्मोडियम जीनस है जो इसका एग्जाम्पल।
सही है, बताइए आया समझ, बोलो जल्दी से। तो ये चार ग्रुप हैं किसके हिसाब से चलने को लेके। अब यहां पर जो मैंने ट्राइपनोसोमा लिखा है वो डिजीज करता है स्लीपिंग सिकनेस, ठीक है। वो क्या कर रहा है, हमारे पास डिजीज कर रहा है स्लीपिंग सिकनेस, देख लो हमने यहां पर दे भी रखा है भाई। फॉल्स फीट होते हैं उसमें सूडोपोडियम। फ्लैजिलेट में क्या होते हैं, फ्लैजिला होते हैं, है ना, फ्लैजिला होगा। पैरासिटिक फॉर्म में डिजीज दो तरह के होते हैं। ट्राइपनोसोमा पैरासिटिक है जो स्लीपिंग सिकनेस कर रहा है। सीलिएटेड में एक्टिवली मूव करेगा सीलिया की मदद से, सेल चलेगा। और इनमें कैविटी होती है गुलट, उसमें क्या और कहां होती है, सेल के बाहर वो खुलती है। और सीलिया कोऑर्डिनेटेड एक साथ मूव करके, स्टीयर्ड का मतलब होता है जैसे नाव को चलाते हैं ना, ऐसे उस खाने को चलाकर गुलट में ले जाते हैं, ठीक है। अब देखो प्लाज्मोडियम किस में आ रहा है, स्पोरोजोन में। इनमें एक स्पोर लाइक स्टेज होती है, मतलब क्या है, इनमें कोई लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं होता, स्पोर जैसी स्टेज होती है, ठीक है। और ये डिजीज कॉज करते हैं मलेरिया। तो आपके पास क्लियर है यहां पर, है ना। तो स्पोरोजोन्स, ठीक है, क्या याद रखोगे, मलेरिया कर रहा है, प्लाज्मोडियम जीनस है, ध्यान रखना। और इनमें कैसी स्टेज होगी, स्पोर लाइक, है कि नहीं। ये देखो मैंने कहा था ना स्टीयर्ड यहां से ले जाएगा, और ये फ्लैजिला कॉर्ड मतलब ये दोनों मिलके काम ऐसे ऐसे काम करके इस खाने को यहां से इस कैविटी में बुलेट में ले जाएंगे जो माउथ का काम कर, ठीक है। तो फिनिश करते हैं बेटा, ये हमने प्रोटोजोआ कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे फंजाई पूरा, कंप्लीट फंजाई एक लेक्चर में, और फिर लास्ट लेक्चर में हम वायरस की बात करेंगे, वायरोइड, प्रायोन्स, माइकोरिजा, लाइकन, छोटे छोटे टॉपिक है, और साथ में वो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। तो चार चैप्टर, चार लेक्चर, चैप्टर फिनिश। मिलते हैं बेटा नेक्स्ट, बाय।